हेलो डियर लर्नर्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या यूँ कह लीजिए एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट लैंग्वेज का, जिसको लेकर लर्नर्स जो होते हैं दे आर ऑफन कंफ्यूज, जिसको लेकर अक्सर उनमें कंफ्यूजन रहता है और वो उस कंफ्यूजन से बाहर नहीं निकल पाते। अल्टीमेटली फिर वो उसको याद कर लेते हैं कि हाँ भाई इस सेंटेंस में ऐसे करना है वैसे करना है। कंसेप्ट क्या है मैं आपको समझाता हूँ। कंसेप्ट ये है कि जब हम किसी नाउन को यूज करते हैं जनरल सेंस में, मतलब जेनरिक नाउन्स जो होते हैं उनके साथ में आर्टिकल्स हमें कौन से यूज करने चाहिए, कौन से आर्टिकल कब सही होते हैं कब गलत होते हैं, ये आज का हमारा कॉन्सेप्ट है। मैं एग्जाम्पल से जैसे आपको समझाता हूं। देखिए आज का एग्जाम्पल जो भी हम डिस्कस करेंगे आप उसको ऐसा समझ सकते हैं कि हमने लिखा the cow is a useful animal, a cow is a useful animal and cows are useful animals. अभी जो हमने तीन डिफरेंट सेंटेंसेस लिखे हैं, तो अगर हम इन देखें इन तीनों सेंटेंसेस का प्रेडिकेट ऑलमोस्ट सेम है। वर्ब यहां पर आर यूज हो गई है क्योंकि प्लूरल नंबर सब्जेक्ट यूज कर लिया, otherwise the predicate is same. Subject देखें तो सब्जेक्ट भी सेम है, पर सब्जेक्ट में यहाँ पे डिटर्मिनर्स डिफरेंट है, आर्टिकल्स डिफरेंट है और यहाँ पे हमने प्लूरल नाउन का डिटर्मिनर यूज किया। अब हमें यह समझना है कि ये जो तीनों सेंटेंसेस हैं ये तीनों ही सही है या इनमें से कोई गलत भी है, या फिर अगर ये सारे ही सही हैं तो फिर इनमें क्या कोई डिफरेंसेस भी हैं मीनिंग के, और अगर हैं तो वो क्या डिफरेंस है। ये आज की क्लास का हमारा मतलब टॉपिक है जो आज हम डिस्कस करेंगे। देखिए ये सारे सही हैं, ये सारे गलत हैं, <clears throat> ये है अल्टीमेट हमारे मतलब रिजल्ट। लेकिन उस रिजल्ट तक पहुंचने के लिए जो प्रोसेस है और उस प्रोसेस में जो बेसिक्स हैं, जो फंडामेंटल्स हैं, आ, उनको पहले हम एक बार अपडेट कर लेते हैं, क्योंकि जब वो हम समझ जाएंगे तो आपको ये याद नहीं रखना पड़ेगा इनमें से कौन सा सही है कौन सा गलत है, वो आप जान जाओगे कि क्यों सही है क्यों गलत है। और फिर ये बात केवल काउ तक नहीं रह जाएगी। मान लीजिए आपको ये बात लॉयन को लेकर, एप्पल को लेकर, सनफ्लावर को लेकर, <clears throat> नीम ट्री को लेकर, ठीक है, या किसी भी तरीके को, पैरट को लेकर, ईगल को लेकर, पीकॉक को लेकर, टाइगर को लेकर, लायन को लेकर, मतलब ये जो इस तरीके के जेनरिक नाउन्स होते हैं उनमें से किसी को भी आप कैसे यूज करोगे, किस सिचुएशन में कौन सा आर्टिकल यूज करोगे, वो सब आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमारी कोशिश क्या है कि not just remember the answer, कि मैं आपको एक आंसर बता दूं इसका मतलब ये है उसका मतलब वो है, आप याद कर लो, इसका ये सही होता है ये गलत होता है, इसमें कुछ नहीं रखा। ठीक है, हम इसको समझ लेते हैं कि भाई ऐसा क्यों होता है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है लैंग्वेज का जो यहाँ पे काम कर रहा होता है, उस बेसिक कॉन्सेप्ट को लैंग्वेज के अपने कॉमन सेंस के साथ में यूज करते हुए हम अपने आप ही सही गलत पता कर लेंगे। ओके, आज ये शुरुआत करते हैं। देखिए सबसे पहली बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये कि जैसे ये काउ है या टाइगर है या रोज है या पीकॉक है, ओके, या एप्पल है या ऑरेंज है, ये सब आप देखिए कॉमन नाउन्स हैं। All these are common nouns. अब जैसे कि आप लोग जानते भी होंगे कि कॉमन नाउन्स को हम कैसे डिफाइन करते हैं। A common noun is the name of the category of things और एनिमल्स। ओके, थिंग्स जब आप कहते हैं तो उसमें एनिमल्स भी समझ लीजिए। तो हम कॉमन नाउन को इस तरीके से पढ़ते हैं कि common noun is the reference to a category of things. जैसे प्रॉपर नाउन्स क्या होते हैं? प्रॉपर नाउन्स जो होते हैं वो इंडिविजुअल का रेफरेंस होते हैं, जो एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल को रेफर करने के लिए यूज किए जाते हैं। ओके, लेकिन कॉमन नाउन्स जो होते हैं वो किसी पर्टिकुलर इंडिविजुअल का रेफरेंस नहीं होते हैं, वो उस इंडिविजुअल के कैटेगरी का रेफरेंस होते हैं। जैसे एक वर्ड है ड्राइवर। ये बेसिक्स अभी मैं आपको पहले एक बार समझा देता हूं, क्योंकि बेसिक्स अगर क्लियर हो गए ना तो आपको क्वेश्चन का आंसर याद नहीं करना पड़ता, आप खुद जानते हो कि क्या सही है क्यों सही है, क्या गलत है क्यों गलत है। अब जैसे हमने यहां पर एक सेंटेंस लिखा सरल, तो हमें पता है कि सरल जो एक पर्टिकुलर पर्सन का नाम है, मतलब ऐसा नेम है जो पर्टिकुलर इंडिविजुअल पर्सन को असाइन किया जाता है, तो ये प्रॉपर नाउन हो गया, ठीक है। लेकिन अगर हम लिख दें यहां पे ड्राइवर, तो ड्राइवर जो है it is not the name of some individual, it is the category of the individual. Those who drive, वो ड्राइवर होते हैं, जो भी ड्राइविंग करता है वो ड्राइवर होता है, वो सरल हो सकता है, विमल हो सकता है, कमल हो सकता है, मोहन हो सकता है, कोई भी हो सकता है, तो ये कॉमन नाउन हो गया, ठीक। तो जब हम प्रॉपर कॉमन नाउन्स पढ़ते हैं तो इसी तरीके से पढ़ते हैं कि proper noun is the reference to some particular person और thing, and common nouns are the reference to the category of things और category of people, they are not reference to some individual. अब मैं यहां पर आपको चाहता हूं कि इस डेफिनेशन को आप थोड़ा सा अपडेट करें। ये जो कॉमन नाउन्स के अभी तक की डेफिनेशन है, इस डेफिनेशन को हम थोड़ा सा अपडेट कर लेते हैं। देखिए, a common noun can have two discrete references. जैसे कि हमने पढ़ा कि common noun refers to the category of the things, okay, लेकिन आप इसको दूसरे तरीके से भी कह सकते हो कि कॉमन नाउन जो होता है वो दो मीनिंग्स कन्वे करता है। ये बात मैं आपको एग्जांपल से समझाता हूं। देखिए, common noun, what does a common noun refer to? तो देखिए, एक तो कॉमन नाउन रेफर करता है अ क्लास ऑफ मेंबर्स को, ठीक है। क्लास को आप कैटेगरी भी कह सकते हैं, मेंबर्स को आप थिंग या पर्सन भी कह सकते हैं। मैंने यहाँ पे ऐसे वर्ड्स यूज किए हैं जो हमें ज्यादा कंफ्यूज ना करें और कॉन्सेप्ट को समझने में हेल्प करें। तो हम ऐसे कह सकते हैं कॉमन नाउन जो होता है ये रेफर करता है क्लास ऑफ मेंबर्स को। जैसे अभी हमने लिखा था ड्राइवर, ठीक है, टीचर, ये सब क्या है? ये है क्लास ऑफ पीपल, जो लोग आ, हॉस्पिटल्स में पेशेंट्स को ट्रीट करते हैं वो आपके डॉक्टर्स हो गए, ठीक है। जो लोग पढ़ाते हैं आपको वो टीचर्स हो गए। सच पीपल एज ड्राइव वो ड्राइवर हो गए। सच पीपल एज प्ले वो प्लेयर हो गए, ठीक है। तो प्लेयर क्या हो गया? अ क्लास ऑफ मेंबर्स, एक क्लास हो गई, एक सर्टेन टाइप के मेंबर्स की अपनी एक क्लास का नाम हो गया प्लेयर, ओके। लेकिन अब यहाँ पे एक दूसरी चीज भी समझिए, ये जो आपके कॉमन नाउन्स होते हैं अ क्लास ऑफ मेंबर्स को तो रेफर करते ही करते हैं, लेकिन they can refer to a member of the class too, a member of the class. तो जो आपके कॉमन नाउन्स होते हैं दे कन्वे टू मीनिंग्स। एक उनका मीनिंग ये होता है अ क्लास ऑफ मेंबर्स को रिप्रेजेंट करते हैं, आप इसको कहेंगे प्राइमरी मीनिंग, हम इसे कहेंगे primary meaning of a common noun. Common noun का ये होता है प्राइमरी मीनिंग कि it refers to a class of members, लेकिन इसका एक सेकेंडरी मीनिंग भी होता है। सेकेंडरी मीनिंग जो इसका होता है वो होता है it refers to a member of the class. जैसे कि आप एग्जांपल से समझिए, हमने यहां पे लिखा डॉग और यहां पर भी हमने लिखा डॉग। तो देखिए डॉग है क्या? डॉग कोई पर्टिकुलर एनिमल है या एनिमल की कैटेगरी है? तो आप समझेंगे दोनों ही है। Dog is the name of the category of animals. भाई बफेलो होती है और काउ होती है, डॉग होता है, एलिफेंट होता है, लायन होता है, पीकॉक होता है, ठीक है, birds are animals as well, tiger होता है। तो these are the categories of animals, okay. फिर कोई भी इंडिविजुअल जो उस कैटेगरी का है उसको भी हम वही कहते हैं, भाई टाइगर एक कैटेगरी ऑफ एनिमल्स हो गई। अब उस कैटेगरी में मान लीजिए कोई इंडिविजुअल टाइगर है तो उसको भी आप टाइगर ही कह रहे हो, unless until you assign some proper name to it. जब तक आप उसको कोई प्रॉपर नेम असाइन ना कर दें, ठीक है, तब तक फिर आप उसको टाइगर ही कहोगे। तो टाइगर नेम ऑफ कैटेगरी भी है और नेम ऑफ इंडिविजुअल भी है जो उस कैटेगरी से बिलोंग करता है। तो हमें यहां पर समझना यह है कि जो कॉमन नाउन्स होते हैं दे हैव टू मीनिंग्स, दो रेफरेंसेस होते हैं। They refer to the class and they refer to the member of the class. वो मेंबर ऑफ द क्लास को भी रेफर करते हैं, क्लास को भी रेफर करते हैं। तो डॉग का मतलब केवल मेंबर ही नहीं है, डॉग का मतलब क्लास भी है, और या यूं कह लीजिए कि डॉग का मतलब केवल क्लास नहीं है, डॉग का मतलब मेंबर भी है। जब ये बात आपको समझ में आने लग जाए कि भाई दो मीनिंग हो गए, एक प्राइमरी हो गया और एक <coughs> आपका सेकेंडरी हो गया। प्राइमरी मीनिंग जो होता है वो क्लास के लिए यूज होता है, सेकेंडरी मीनिंग जो होता है वो क्लास के किसी मेंबर के लिए यूज होता है। या मैं इसको दूसरे तरीके से लिखूंगा, some मेंबर या मेंबर्स ऑफ द क्लास। ठीक, तो ये बेसिक्स हैं, आपको समझने पड़ेंगे और ये थोड़ा याद भी रखने पड़ेंगे कि कॉमन नाउन जो होता है वो दो मीनिंग्स कन्वे करता है। It can refer to the class as a whole and it can refer to the, it can refer to some member of the class. ठीक है, when it refers to a member of the class ये सेकेंडरी मीनिंग होता है उसका, but when it refers to the class as a whole तो ये उसका प्राइमरी मीनिंग होता है। आगे बढ़ते हैं, देखिए अब ये जो दो मीनिंग्स होते हैं, एक प्राइमरी हो गया एक सेकेंडरी हो गया। Primary meaning of the common noun refers to the class as a whole, secondary meaning refers to the member. It can refer to all members और it can refer to some member of the class. अब एक और बेसिक है जो आपको पहले क्लियर कर लेना है, फिर हम क्वेश्चंस पे जाएंगे। दूसरा बेसिक ये है कि ये जो प्राइमरी मीनिंग होता है it can represent the secondary meaning. मतलब मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि जो प्राइमरी मीनिंग होता है वो सेकेंडरी मीनिंग की जगह पर यूज किया जा सकता है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए, बट सेकेंडरी मीनिंग जो है वो प्राइमरी मीनिंग को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता। आ, इसमें कोई याद रखने वाली बात नहीं, ये कॉमन सेंस है। आप इसको ऐसा समझ सकते हैं कि जब मैं ये कहूंगा, जब मैं ये कहूंगा कि ये पूरी एक क्लास है, ठीक है, डॉग, ये पूरी एक क्लास है डॉग, फिर उसमें इंडिविजुअल्स हैं, ठीक है, and all these individuals are a dog, ये सारे इंडिविजुअल जो हैं ये खुद भी एक डॉग है। लेकिन हमें ध्यान ये रखना है, जो मेन बात है हमें ये ध्यान रखना है, a dog, a dog and so on, सारे ऐसे ही हैं, ठीक है। अब हमें ध्यान यहां पर यह रखना है कि ये जो प्राइमरी मीनिंग है डॉग और ये जो सेकेंडरी मीनिंग है डॉग, तो ये जो मेंबर्स हैं, मेंबर्स को हम ग्रुप के थ्रू रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ग्रुप को मेंबर्स के थ्रू रिप्रेजेंट नहीं किया जा सकता। मतलब ये आप थोड़ा सा आपको लग रहा होगा कॉन्ट्राडिक्टरी, बट एक्चुअली ऐसा है नहीं, अभी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो एक बेसिक फैक्ट आपको, दो बेसिक फैक्ट्स हैं जो ध्यान रखने। एक जो फंडामेंटल है वो ये ध्यान रखना है कि common noun refers to the class as well as the member of the class. When it refers to the class as a whole it is in its primary meaning, but when it refers to the members of the class it is referring to the secondary meaning. Okay, दूसरा जो बेसिक आपको ध्यान रखना वो ये है कि ये जो प्राइमरी मीनिंग होता है ये जो प्राइमरी मीनिंग होता है कॉमन नाउन का, वो सेकेंडरी मीनिंग्स को रिप्रेजेंट कर सकता है। मतलब आप प्राइमरी मीनिंग का यूज करके किसी कॉमन नाउन को उसके सेकेंडरी मीनिंग को रिप्लेस कर सकते हो, बट सेकेंडरी मीनिंग जो होता है वो प्राइमरी मीनिंग को रिप्लेस नहीं कर पाता। यही वो कैच है जो लोगों को कंफ्यूज करता है। मतलब ये जो मैं आपको कह रहा हूं ना बेसिक, यही वो बेसिक है जब हम समझ नहीं पाते या समझा नहीं पाते तो फिर हमें कंफ्यूजन होती है और फिर हमें याद करना पड़ता है कि the cow is a useful animal ये सही है, या a cow is the useful animal, a cow is a useful animal ये सही है। अगर ये आपको बेसिक क्लियर हो गया तो there is no confusion, कोई कंफ्यूजन नहीं है। बस ये दो फंडामेंटल्स ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये जो दूसरा वाला बेसिक है जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूं कि a primary meaning can replace, can substitute for the secondary meaning. इसको आप एग्जांपल्स की मदद से मैं आपको समझाता हूं। देखिए समझिए, <clears throat> क्योंकि यही वो कैच है जो अगर हमें क्लियर हो गया तो हमें कुछ भी याद नहीं करना, सब समझ में आएगा। और ये अगर क्लियर नहीं हुआ, ये बात हमारे दिमाग में नहीं पहुंच पाई, मेरी पूरी कोशिश होगी, I have got enough examples कि ये बात आपको समझ में आ जाए इन एग्जांपल्स की मदद से। तो बात समझ में आ गई तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, बात नहीं समझ में आई तो फिर हमें याद करना पड़ेगा। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल लिखा, the links of the chain are made of gold. मान लीजिए कोई चेन है, ठीक है। अब हमें पता है, देखो चेन क्या होती है। <coughs> चेन जो होती है वो लिंक्स से मिलके बनती है, ठीक है। चेन के अंदर लिंक्स होते हैं A B C D E F G जो भी है, एच आई जे। मान लीजिए टेन लिंक्स हो गए और इन टेन लिंक्स को मिला के हमने एक चेन बना ली, ठीक है। तो ये जो पूरा सर्कल है, ये सर्कल है चेन। एक्चुअली ये the chain है, मैं अभी आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता, तो आप समझना ये है चेन, ठीक है। और ये है इस चेन के अंदर के लिंक्स, एक लिंक ये हो गया, एक लिंक ये हो गया, एक लिंक ये हो गया, ठीक है, एक लिंक, एक लिंक और एक लिंक, ठीक। अब आपको समझना क्या है, ये जो चेन है इट इज द होल, ये कंप्लीट है, ठीक। तो ये जो कंप्लीट है ये हो गया आपका प्राइमरी मीनिंग, ठीक है। फिर ये जो लिंक्स का कलेक्शन है इसको भी आप चेन कह रहे हो, मतलब which is actually referring to links. तो लिंक को आप यहां पे सेकेंडरी मीनिंग मान लीजिए, और सेकेंडरी ही होगा क्योंकि वो पार्ट है, वो टोटल नहीं है, तो वो प्राइमरी नहीं होगा, ठीक है। तो यहां पे क्या हुआ, वहां तो काउ ही प्राइमरी है, काउ ही सेकेंडरी है, डॉग ही सेकेंडरी है, डॉग ही प्राइमरी है। लेकिन इस एग्जांपल में क्या है कि प्राइमरी जो है वो चेन है और लिंक जो है वो उसका सेकेंडरी मीनिंग है।
बट मैं आपको समझाना चाहता हूं कि प्राइमरी मीनिंग सेकेंडरी मीनिंग को कैसे रिप्लेस कर देता है। तो उसके लिए देखिए, समझिए एग्जांपल्स यहाँ पर देखिए, मैं फिर से एक बार आपको बेसिक याद दिला देता हूं। देखिए फर्स्ट स्लाइड पे हमने क्या पढ़ा था, फर्स्ट स्लाइड पे हमने पढ़ा था कि जो प्राइमरी मीनिंग होता है वो क्लास को, और जो सेकेंडरी मीनिंग होता है वो मेंबर को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो अगर आप डॉग कहकर किसी मेंबर ऑफ द क्लास को रेफर कर रहे हो तो वो सेकेंडरी मीनिंग में कॉमन नाउन यूज हो रहा है, और अगर आप डॉग कहकर पूरी क्लास को रेफर कर रहे हो तो वो प्राइमरी मीनिंग में कॉमन नाउन यूज हो रहा है, ठीक। जब ये बात समझ में आ जाएगी तो यहाँ जाइए, ये जो पूरी चेन है, चेन क्या है, चेन है क्लास, होल कंप्लीट है, ठीक है। तो चेन है प्राइमरी वर्ड, लिंक्स जो है वो उसके पार्ट्स हैं जिनसे वो बनी है, तो वो है आपका सेकेंडरी। अब यहां जाइए, हमने लिखा the links of the chain are made of gold. अब इसी बात को अगर हम चाहें तो ऐसे भी कह सकते हैं the chain is made of gold. अब यहां पर आप देखिए, ये लिंक्स जो थे सेकेंडरी, चेन प्राइमरी। तो अगर हम इस स्टेटमेंट को the links of the chain are made of gold को the chain is made of gold कह दें तो हमें लगता है मीनिंग नहीं चेंज हुआ, the sentence retains the same meaning, we are saying the same thing in a different way, हम एक ही बात को एक दूसरे तरीके से कह रहे हैं। तो आप यहाँ पे देखोगे कि जो हमारा सेकेंडरी मीनिंग था लिंक्स, हमने उसको क्या किया, द चेन प्राइमरी मीनिंग से रिप्लेस कर दिया, and the sentence retains the meaning. Sentence अपना मीनिंग भी रिटेन कर लेता है, the meaning doesn't get altered, ठीक है, मीनिंग चेंज भी नहीं होता है। ये मैं आपको समझाना चाहता हूं कि हमने लिंक्स को ड्रॉप कर दिया जो कि सेकेंडरी मीनिंग थे, और उनकी जगह चेन को यूज कर लिया जो कि प्राइमरी मीनिंग है, and the meaning is the same. तो प्राइमरी मीनिंग ने सेकेंडरी मीनिंग को रिप्लेस कर दिया। दूसरे तरीके से देख लीजिए, some links of the chain are weak. मान लीजिए कोई चेन है, टेन लिंक्स हैं, सपोज टेन लिंक्स हैं, और टेन में टू या थ्री लिंक्स जो हैं वो वीक लिंक्स हैं, ठीक। तो some links of the chain are weak, ये जो पूरा स्टेटमेंट है, इसमें सम लिंक्स क्या है, मेंबर, मेंबर का मतलब क्या हो गया, ये सेकेंडरी मीनिंग, ये हो गया आपका सेकेंडरी मीनिंग। जैसे यहाँ पे भी लिंक्स मेंबर्स थे तो सेकेंडरी मीनिंग था। अब some links of the chain are weak को हमने लिख दिया the chain is weak. The chain क्या है, मेंबर तो है नहीं, पूरा ग्रुप है, ठीक है। तो प्राइमरी मीनिंग से हमने उसको रिप्लेस कर दिया, and still both have the same meaning, दोनों का मीनिंग सेम है। अगर आप ये कह रहे हो some links of the chain are weak, then ultimately you mean to say the chain is weak, ठीक। और इस कॉन्टेक्स्ट को लेकर, ये जो कॉन्टेक्स्ट मैं आपको समझा रहा हूं, इसको लेकर इंग्लिश में तो एक बहुत अच्छा प्रोवर्ब भी होता है, a chain is as strong as its weakest link.
ठीक है, ये English की एक प्रोवर्ब है जो बिल्कुल इसी कॉन्टेक्स्ट को जस्टिफाई करती है, या मान लीजिए इसी कॉन्टेक्स्ट पर बनाई गई प्रोवर्ब है, ठीक है, कि a chain is as strong as its weakest link. कोई भी चेन उतनी ही ज्यादा स्ट्रांग होती है जितना उसका सबसे कमजोर वाला लिंक स्ट्रांग होता है, क्योंकि जब वो टूटेगा सबसे पहले तो वही स्ट्रेंथ थी चेन की। तो यहां से आपको पता है क्या समझना है, ये जो एग्जाम्पल्स हैं इनके थ्रू मैं आपको दो बातें समझाना चाहता हूं। पहली कि जो प्राइमरी मीनिंग है वो सेकेंडरी मीनिंग को रिप्लेस कर सकता है और हमारा सेंटेंस का मीनिंग वही रह जाता है, सेंटेंस गलत भी नहीं होता और उसका मीनिंग भी नहीं चेंज होता, ठीक है। Primary meaning get substituted by the secondary, sorry secondary meaning get substituted by the primary meaning. एक बात। दूसरी, <coughs> यहां से जो आपको समझना है, मैं इसको लिख के भी देखो आपको बता देता हूं, अपने नोट्स वगैरह बनाओगे तो लिख दोगे। The primary meaning can represent the secondary meaning in total or in parts. Primary meaning secondary meaning को रिप्रेजेंट कर सकता है, सेकेंडरी मीनिंग को एज अ टोटल या secondary meaning which is in part, मतलब सेकेंडरी मीनिंग अगर पार्ट में है तो भी उसको प्राइमरी मीनिंग रिप्लेस कर सकता है, टोटल है तब भी कर सकता है। ये बात एग्जांपल से यहां पे समझिए। यहां पे देखिए, ये जो the links of the chain हमने लिखा है, ये सेकेंडरी मीनिंग किस चीज को रेफर कर रहा है? टोटल को, टोटल नंबर ऑफ लिंक्स, जितने भी लिंक्स हैं वो सारे के सारे। लेकिन यहां पर जो हमने सम लिंक्स लिखा, तो सम लिंक्स का मतलब नॉट ऑल द लिंक्स, सारे लिंक्स वीक नहीं है, उसमें से कुछ वीक हैं, तो ये पार्ट है। तो सेकेंडरी मीनिंग का मतलब मेंबर्स हो गए, यहां पर टोटल मेंबर्स ऑल लिंक्स की बात हो रही है, यहां पे सम लिंक्स की बात हो रही है। तो यहां पे सेकेंडरी मीनिंग जो था वो पार्ट में था, ठीक है, लेकिन उसको प्राइमरी मीनिंग ने रिप्लेस कर दिया, ठीक। यहां पर सेकेंडरी मीनिंग कंप्लीट था, टोटल था, उसको भी प्राइमरी मीनिंग ने रिप्लेस कर दिया। तो प्राइमरी मीनिंग जो होता है वो सेकेंडरी मीनिंग को जो चाहे पार्ट्स में हो या टोटल में हो, उसको रिप्लेस कर देता है, ठीक, ये बात ध्यान रखनी है। अब इसके आगे बढ़ते हैं, बट ये सिचुएशन वाइस वर्सा काम नहीं करती, द अदर वे अराउंड ये काम नहीं करेगी। मतलब इसका मतलब ये हो गया कि प्राइमरी मीनिंग सेकेंडरी मीनिंग को रिप्लेस कर सकता है, but secondary meaning primary meaning को रिप्लेस नहीं कर सकता। इसको समझाने के लिए आगे आ जाते हैं। यहां देखिए मैंने एक एग्जांपल लिखा है, the chain was bought by my grandfather. कोई चेन है, यहाँ पे ग्रैंडफादर लिखा है, यहाँ पे फादर लिखा है, चलिए कोई नहीं, वो आप समझ लीजिएगा, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना, तो ध्यान नहीं दिया होगा इसमें, या इसको हम फादर ही कर देते हैं, एक मिनट लगेगा, सही कर लेते हैं, बिकॉज फिर मैं इसका पीडीएफ भी निकाल कर आप लोगों के साथ मैं टेलीग्राम पे शेयर करूंगा, तो उसमें भी मिस्टेक रह जाएगी, तो हम इसको सही कर लेते हैं। Okay, now it is done by my father.
Okay, अब यहां पर समझिए, जैसे हमने लिखा the chain was bought by my father, यहां पे द चेन क्या है, टोटल ग्रुप मेंबर्स नहीं है, तो ये प्राइमरी मीनिंग है। द चेन प्राइमरी है, उसके लिंक्स जो हैं, जो उसके मेंबर्स हैं वो सेकेंडरी है, ठीक है। तो हमने लिखा the chain was bought by my father, primary meaning. अब हम इस प्राइमरी मीनिंग को क्या करते हैं, सेकेंडरी मीनिंग से रिप्लेस करके देखते हैं, और हम इसकी जगह लिख देते हैं the links of the chain. The meaning, the context is not the same anymore. अब ये कॉन्टेक्स्ट और मीनिंग देखो बदल गया। अगर हम ऐसे लिख दें chain was bought by my father, ठीक है, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो द चेन वाज, सॉरी यहाँ पे जो हमने लिखा था, ये हमने लिखा था links of the chain are made of gold, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते थे the chain is made of gold. Some links of the chain are weak को हम ऐसे भी लिख सकते थे द चेन इज वीक। लेकिन यहाँ है, अगर हम प्राइमरी मीनिंग को सेकेंडरी मीनिंग से रिप्लेस करने की कोशिश करें और ऐसे the chain was bought by my father, इसको हम रिप्लेस करके लिखने की कोशिश करें the links of the chain were bought by my father, तो the meaning gets changed, meaning change हो गया। मीनिंग चेंज होने का मतलब कॉन्टेक्स्ट बदल गया, कॉन्टेक्स्ट बदल जाने का मतलब ये हो गया कि सेकेंडरी मीनिंग प्राइमरी मीनिंग को रिप्रेजेंट नहीं कर पाया, क्योंकि अगर वो उसको रिप्रेजेंट कर पाता तो मीनिंग वही होता जो कि नहीं रहा, तो ये एक नया कॉन्टेक्स्ट बन गया, एक नया सेंटेंस बन गया, ठीक है। तो ये सिचुएशन सेम नहीं है। यहाँ जाते हैं, यहाँ हमने लिखा the chain is my favourite jewellery. मान लीजिए किसी पर्सन के पास में कोई चेन है, रिंग भी है, मतलब बाकी जो भी ज्वेलरी होती है, I don't know about that, ठीक है, तो उसके पास है। अब उसने कहा कि the chain is my favourite jewellery, हालांकि पीस ऑफ ज्वेलरी होना चाहिए, बट चलिए हम समझ लेते हैं the chain is my favourite jewellery, कि भाई जो चेन है ये मेरी फेवरेट ज्वेलरी है, रिंग्स नहीं है, ब्रेसलेट नहीं है, या बाकी जो जो भी होता है वो नहीं है, ठीक। अब द चेन क्या है, primary, because it is referring the complete thing, ये टोटल को, कंप्लीट थिंग को रेफर कर रहा है, ग्रुप को रेफर कर रहा है, तो ये प्राइमरी मीनिंग है, ठीक। अब हम इसको सेकेंडरी मीनिंग से रिप्लेस कर देते हैं और हम लिख देते हैं इसकी जगह द लिंक्स या सम लिंक्स, आप कुछ भी लिख दीजिए। हमने उसको सेकेंडरी मीनिंग से रिप्लेस करके लिखा और हमने लिख दिया the links of the chain are my favourite jewellery. आप समझ जाओगे the sentence is not the same anymore, कि अब सेंटेंस ये वो नहीं रहा, ये तो बदल गया, ये तो कुछ और हो गया, ये अलग स्टेटमेंट है, वो अलग स्टेटमेंट, दोनों के मीनिंग अलग अलग है, ठीक है। तो कहने का मतलब जो प्राइमरी मीनिंग होता है उसको सेकेंडरी मीनिंग रिप्लेस नहीं कर सकता। और ये बात तो आप बड़ी इजीली ऐसे भी समझ सकते हो ज्वेलरी से, जो प्रेडिकेट होता है उसको प्रेडिकेट से आप सब्जेक्ट को समझ सकते हो कि सब्जेक्ट किस चीज़ का रेफरेंस है। प्रेडिकेट जो होता है वो सब्जेक्ट का डिस्क्रिप्शन, सब्जेक्ट के बारे में बता रहा होता है, तो आप प्रेडिकेट को फोकस में रखोगे, प्रेडिकेट पे ध्यान दोगे तो आप जान जाओगे कि सब्जेक्ट आपका क्या है, प्राइमरी है सेकेंडरी है। तो हमें पता है ज्वेलरी अगर कहा जा रहा है तो ज्वेलरी लिंक्स नहीं होते हैं, ज्वेलरी कंप्लीट चेन होती है। तो हमें पता है कि हमें चेन को रेफर करना है, हमें उसके लिंक्स को रेफर नहीं करना। तो आपको प्राइमरी मीनिंग को रेफर करना है, प्राइमरी मीनिंग को आप सेकेंडरी मीनिंग से नहीं रिप्रेजेंट कर सकते, सेकेंडरी मीनिंग को प्राइमरी मीनिंग से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। बट हम प्राइमरी मीनिंग को सेकेंडरी मीनिंग से रिप्रेजेंट नहीं किया जा सकता। तो यहाँ से दो कॉन्सेप्ट्स आपको क्लियर हुए। एक पहला कॉन्सेप्ट आपको क्या क्लियर हुआ कि कॉमन नाउन जो होता है उसके दो मीनिंग्स होते हैं, एक प्राइमरी मीनिंग एक सेकेंडरी मीनिंग। प्राइमरी मीनिंग में वो क्लास को रेफर करता है as a whole, secondary meaning में वो मेंबर्स को रेफर करता है क्लास के, वो मेंबर्स ऑल भी हो सकते हैं, पार्ट भी हो सकते हैं, ठीक है। दूसरा हमने ये पढ़ा कि जो प्राइमरी मीनिंग होता है उसको सेकेंडरी मीनिंग, उसके थ्रू सेकेंडरी मीनिंग को रिप्रेजेंट किया जा सकता है, बट सेकेंडरी मीनिंग के थ्रू प्राइमरी मीनिंग को रिप्रेजेंट नहीं किया जा सकता। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब काउ वाले एग्जांपल्स पे आने से पहले ये मेरा एक लास्ट अटेम्प्ट है कि ये जो भी अभी तक मैंने आपको समझाया है वो क्लियर हो जाए। मतलब मैं इस बात को कंफर्म करना चाहता हूँ कि इतनी देर में मैंने जो भी आपको समझाया और बताया है वो आपको क्लियर हो। तो उसके लिए एक और एग्जाम्पल, ठीक है। देखिए <clears throat> हमने लिखा an apple is high in fibre and water, apples are high in fibre and water, the apple is high in fibre and water, the apple is a widely grown species of fruits, the apple originated in Central Asia. ये फाइव सेंटेंसेस हैं। अब इन फाइव सेंटेंसेस में हम डिस्कशन किसका कर रहे हैं? एप्पल का। एप्पल क्या होता है जरा इसके बारे में आ जाओ पता कर लेते हैं। एप्पल हो गया कॉमन नाउन, ठीक है। अब कॉमन नाउन है तो इसके दो मीनिंग होंगे। क्या दो मीनिंग होंगे? एक होगा इसका प्राइमरी मीनिंग। प्राइमरी मीनिंग का मतलब हो गया क्लास। प्राइमरी मीनिंग का मतलब क्या हो गया? क्लास। किसकी क्लास? Class of fruits. <coughs> दूसरा इसका हो गया सेकेंडरी मीनिंग। सेकेंडरी मीनिंग में इसका क्या हो जाएगा मतलब member, member of that class, ठीक है। और सीधे शब्दों में अगर आप ना समझ पाए हो तो आप इसको ऐसे समझ लीजिए, जैसे हमने लिखा एप्पल, तो एप्पल क्या हो गया? अ क्लास ऑफ फ्रूट्स, ठीक है। जैसे काउ क्या है? A class of animals. Dog क्या है? A class of animals. Peacock क्या है? अ क्लास ऑफ बर्ड्स, ठीक है। रोज क्या है? अ क्लास ऑफ फ्लावर्स, या आप कह सकते हो अ क्लास ऑफ प्लांट्स, ठीक है। तो उसी तरीके से एप्पल क्या है? A class of fruits. Orange क्या है? क्लास ऑफ फ्रूट्स। मैंगो क्या है? क्लास ऑफ फ्रूट्स, ठीक है। तो ये अ क्लास ऑफ फ्रूट्स है एप्पल। अगर ये प्राइमरी मीनिंग में हम यूज करेंगे एप्पल को तो एप्पल का मतलब प्राइमरी मीनिंग में होगा अ क्लास ऑफ फ्रूट्स, ठीक है। अच्छा, सेकेंडरी मीनिंग में क्या होगा? जब हम सेकेंडरी मीनिंग लिखेंगे तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब हो जाएगा a fruit of the apple class, आप चाहो तो मेंबर भी लिख सकते हो, a member of the apple class, या एक काम करते हैं अभी स्टार्टिंग में हम मेंबर ही लिखते हैं क्योंकि आप समझ तो जाओगे ये फ्रूट है। <clears throat> तो हम इसको ऐसे लिखते हैं, a member of the apple class. अब एप्पल क्लास का मेंबर, अब चूंकि एप्पल क्या है, क्लास ऑफ फ्रूट्स है, तो जो उसका मेंबर होगा वो भी कोई फ्रूट ही होगा। तो आप इसको ऐसा समझ सकते हो कि अगर हम लिख रहे हैं क्लास ऑफ फ्रूट्स, ठीक है, और ये हो गया member of the apple class. तो एप्पल दो मीनिंग कन्वे कर सकता है, एक इसका प्राइमरी मीनिंग जिसमें एक क्लास ऑफ फ्रूट्स को रेफर करेगा, एक इसका सेकेंडरी मीनिंग जो उस क्लास के किसी मेंबर को रेफर करेगा। एक मेंबर को भी कर सकता है, कुछ को भी कर सकता है, सबको भी कर सकता है, ठीक। अब यहां पर ये जो कॉन्सेप्ट है थोड़ा सा मैं आपको क्लियर करता हूं। देखिए बोर्ड यूज करना पड़ेगा। देखिए ये जो एप्पल वाला ये एग्जांपल मैंने आपको समझाया है कि एप्पल का एक हो गया प्राइमरी मीनिंग। प्राइमरी मीनिंग में it is a class of fruits, ठीक है, और एक हो गया इसका सेकेंडरी मीनिंग। सेकेंडरी मीनिंग में, सेकेंडरी मीनिंग में एप्पल का मतलब हो जाएगा a fruit of the apple class. अब मेंबर लिख सकते हो आप, a fruit of the apple class, जो एप्पल क्लास ऑफ फ्रूट्स है उसमें से एक फ्रूट, मतलब एक मेंबर। अब जैसा कि हम लोग जानते हैं कि English में जो कॉमन नाउन्स होते हैं वो काउंटेबल नाउन्स की कैटेगरी से होते हैं, और काउंटेबल नाउन्स में दो नंबर होते हैं, सिंगुलर और प्लूरल। अब देखिए, अगर आपको एप्पल को रेफर करना है इसके प्राइमरी मीनिंग में, मतलब क्लास को, तो आपके पास में एक ही तरीका होता है उसको रेफर करने का कि जब आप उसको किसी सेंटेंस में लिखोगे तो आप उसको क्लास कहोगे, सॉरी द एप्पल कहोगे, द एप्पल। दूसरे तरीके से आप रेफर नहीं कर पाओगे सेंटेंस में। अच्छा, एक चीज और भी आपको समझनी, apple is just a word, apple केवल एक वर्ड है। अब ये वर्ड किसके लिए यूज होता है, क्लास के लिए यूज होता है, मेंबर के लिए यूज होता है, that depends on the sentence. जब तक आप इसको सेंटेंस में नहीं यूज करते हो तब तक जस्ट अ वर्ड, तब तक ये केवल एक वर्ड है, ठीक है, आपको इसको कोई डिटरमिन करने की जरूरत नहीं है, ओके। लेकिन जब आप इसको सेंटेंस में यूज करते हो किसी पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में, then you need to determine it, तो आपको इसको डिटरमिन करने की जरूरत पड़ती है। अब अगर हम एप्पल को किसी सेंटेंस में ना यूज करें, simple as a word use करें, then you don't need to use any determiner with it, तो आपको इसके साथ में कोई डिटरमिनर लिखने की जरूरत नहीं है। मैं जो कहना चाहता हूं वो आप ऐसा समझिए। मान लीजिए आपसे कोई या आप किसी से ये कहो कि भाई tell me names of five fruits, कि पांच फलों के नाम बताओ। मान लीजिए क्वेश्चन मेरे से पूछा गया तो मैं क्या कह दूंगा, mango, apple, grapes, orange, berries, ठीक है। I won't use any article, मुझे कोई आर्टिकल लिखने की जरूरत नहीं है। मतलब if someone ask me the name of fruit, तो मुझे द एप्पल, एन एप्पल ये कहने की कोई जरूरत नहीं है, because you are referring to as a word only. आप इसको केवल एज एक as a name, as a word refer कर रहे हो, ना कि क्लास या मेंबर, ठीक है। You won't use any article with it when you are using it as a name only और एज अ वर्ड। लेकिन जब आप इसको सेंटेंस में यूज करोगे किसी पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में, तो फिर आपको बताना पड़ेगा कि कॉन्टेक्स्ट क्या है, मेंबर का कॉन्टेक्स्ट है या क्लास का कॉन्टेक्स्ट है, सेकेंडरी मीनिंग में यूज कर रहे हो या प्राइमरी मीनिंग में यूज कर रहे हो। अब हमें पता है कि सेकेंडरी मीनिंग में मेंबर को रेफर करता है, ठीक है, प्राइमरी मीनिंग में ये क्लास को रेफर करता है। कॉमन नाउन्स काउंटेबल होते हैं, उनके दो नंबर होते हैं, सिंगुलर प्लूरल, ठीक है। तो जब आप इसको एज अ क्लास रेफर करोगे तो आपके पास इसको एक्सप्रेस करने का एक ही तरीका है, आप द डिटर्मिनर के साथ यूज करो, because the class is by default definite. Class by default definite होती है। जब आप फ्रूट्स की क्लास कैटेगराइज करते हो तो वो क्लास डेफिनेट हो जाती है कि भाई इस कैटेगरी के जो फ्रूट्स हैं ये हो गया दी एप्पल, दी एप्पल का मतलब क्लास, दी मैंगो, ठीक है, द बनाना, द ऑरेंज, ऐसे। तो जब हम एप्पल को प्राइमरी मीनिंग में यूज करेंगे तो हम इसको लिखेंगे the apple, because the class is by default definite. ये ध्यान रखना है। क्लास ही अगर इनडेफिनेट हो जाएगी तो फिर आपको सेंटेंस नहीं यूज कर पाओगे, ना कुछ बोल पाओगे, ना लिख पाओगे, सब आपका अधूरा रहेगा, सब एम्बिगुअस रहेगा। तो क्लास इज ऑलवेज डेफिनेट, तो हम इसको कहेंगे the apple, no other way, an apple, apples कुछ नहीं, दी एप्पल, क्योंकि क्लास एक ही है और वो डेफिनेट है। ओके, इसको आप एक दूसरे तरीके से मैं आपको समझाता हूं। आर्टिकल्स को लेकर एक आपने यूज पढ़ा होता है कि जो यूनिक काइंड ऑफ थिंग्स होती हैं, ठीक है, उनके साथ में द यूज होता है, जैसे द सन, द मून, ये पढ़ा है तो आप इसको यही समझ लीजिए, क्लास इज यूनिक। फ्रूट्स की जो एप्पल क्लास है वो एक यूनिक क्लास है, एक डेफिनेट क्लास है, तो बाय डिफॉल्ट वो डेफिनेट है। तो जब आप उसको यूज करोगे इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में, किसी पर्टिकुलर सेंटेंस में, तो आप इसके साथ में यूज करोगे the, the apple. The apple का मतलब द क्लास। ओके, अब आ जाता है सेकेंडरी मीनिंग में। सेकेंडरी मीनिंग का मतलब कि जब हम एप्पल का यूज करेंगे मेंबर को रेफर करने के लिए, मेंबर का मतलब समझ रहे हो, क्लास को नहीं, जिसे हम खाते हैं और जिसे मार्केट से खरीद के लाते हैं, जब हम उसको रेफर करने के लिए इसका यूज करेंगे तब हम इसे कैसे करेंगे। तब देखिए हमारे पास दो सिचुएशंस होंगी। एक सिचुएशन ये होगी कि स्पेसिफिक मेंबर्स की आप बात करो, ठीक है, या जनरल मेंबर की बात करो।
भाई मेंबर्स की दो कैटेगरीज हो सकती है ना, एक मेंबर हो सकता है स्पेसिफिक, एक मेंबर हो सकता है आपका जनरल। अब अगर आप जनरल मेंबर की बात कर रहे हो, एक काम करता हूं मैं पहले जनरल लिखता हूं बाद में स्पेसिफिक, क्योंकि प्राइमरी स्टेट मेंबर के केस में जो होती है वो जनरल ही होती है, तो हम जनरल को पहले लिखेंगे, प्राइमरी को बाद में, स्पेसिफिक को बाद में लिखेंगे। जनरल और पर्टिकुलर समझते रहना, साथ में रहना, मतलब आ, क्या कहूं, खैर ठीक। तो अब हमें समझना यहां पर यह है कि अगर हम एप्पल का यूज उसके सेकेंडरी मीनिंग में, मतलब मेंबर्स ऑफ द क्लास को रेफर करने के लिए करें, तो हम कैसे डिटरमिन करेंगे, डिटरमिनर्स क्या यूज करेंगे, आर्टिकल्स क्या यूज करेंगे बेसिकली, ठीक है। तो उससे पहले हमें यह समझना है कि जो मेंबर है जिसको रेफर करने के लिए आप एप्पल वर्ड का यूज करोगे वो मेंबर किस टाइप का है, ठीक है। जनरल मेंबर्स की बात कर रहे हो, मेंबर इन जनरल की बात कर रहे हो या पर्टिकुलर मेंबर की बात कर रहे हो। अगर आप जनरल मेंबर की बात कर रहे हो तो आपके उसमें दो तरीके होंगे। क्या दो तरीके होंगे? एक तरीका होगा आप लिखें एन एप्पल, दूसरा तरीका होगा आप लिखें द एप्पल, ठीक है। इनका मतलब क्या है मैं समझा दूंगा। अच्छा, अगर आप पर्टिकुलर की बात कर रहे हो, पर्टिकुलर मेंबर को किसी को रेफर करना है, तो आपके पास क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। देखिए, तो आपके पास में एक तो ये हो सकती है कि जिस आप पर्टिकुलर मेंबर को रेफर कर रहे हो वो कोई एक हो जिसके बारे में हमें पता ना हो, ठीक है, तो हम उसको लिखेंगे एन एप्पल पर्टिकुलर। लेकिन हो सकता है वो जो पर्टिकुलर है वो हमारे लिए डेफिनेट आइडेंटिटी का हो, तो हम उसको लिख सकते हैं दी एप्पल, ठीक है। या हो सकता है कि हम कुछ पर्टिकुलर एप्पल्स की बात करें <coughs> जो कि जनरल हो, मतलब पर्टिकुलर है बट आइडेंटिफाइड नहीं है, तो एप्पल्स। या फिर एक तीसरी पॉसिबिलिटी भी हो सकती है the fourth sorry the apples. अब हमें यह समझना है कि हमारे पास ये पॉसिबिलिटीज होती है। अब यहां से आप इसके आगे जैसे हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे तो आपका कंफ्यूजन धीरे धीरे खत्म होना शुरू हो जाएगा, मतलब चीजें आपको क्लियर होने लग जाएंगी। अब देखिए होता क्या, जब हमें एप्पल को उसके सेकेंडरी मीनिंग में, सेकेंडरी मीनिंग का मतलब member of the class apple को रेफर करना हो, तो हम उसको कैसे रेफर कर सकते हैं। तो हमारे पास ये सिचुएशंस होती हैं। एक सिचुएशन होती है कि आप किसी जनरल मेंबर की बात करो, एक सिचुएशन होती है आप किसी पर्टिकुलर मेंबर की बात करो। अगर आप जनरल मेंबर की बात कर रहे हो तो आपके पास में दो तरीके हैं। अगर वो मेंबर सिंगुलर है तो एन एप्पल, अगर प्लूरल है, सॉरी ये द एप्पल गलत लिख गया, जनरल की बात हो रही है ना यहाँ, तो, तो इसको लिखना पड़ेगा आपका एप्पल्स।
आपको इसको लिखना पड़ेगा एप्पल्स, ठीक। और अगर आप पर्टिकुलर मेंबर की बात कर रहे हो तो वो पर्टिकुलर मेंबर अगर सिंगुलर है तो आप उसको द एप्पल, एन एप्पल इस तरीके से एक्सप्रेस कर सकते हो, ठीक है। और अगर प्लूरल है तो एप्पल्स या द एप्पल्स इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। और अगर मेंबर जनरल है और वो सिंगुलर है तो एन एप्पल, और प्लूरल है तो द एप्पल आपको, सॉरी एप्पल्स यूज करना पड़ेगा। अब मैं इनका मतलब समझाता हूँ। देखिए एन एप्पल का मतलब क्या हुआ, जब हम जनरल सेंस में यूज करेंगे, any, any member of the class apple, इसका मतलब ये होगा। एन एप्पल का मतलब क्या होगा, any member of the class apple. अच्छा, जब आप एप्पल्स लिखोगे तब इसका मतलब क्या हो जाएगा, तो इसका मतलब हो जाएगा एनी मेंबर्स, एनी और every, any members of the class apple. हाँ? अच्छा, जब आप पर्टिकुलर रेफर करने के लिए एन एप्पल लिखोगे तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, तो एन एप्पल का मतलब हो जाएगा one of the members, one of the members, one of the members of the class apple, one of the members of the class apple, या एप्पल क्लास जो है उसमें से कोई एक member, one of, one of the members का मतलब कोई पर्टिकुलर एक मेंबर, वो मेंबर डेफिनेट नहीं है तो हमने उसको एन लिख दिया, मतलब पर्टिकुलर है बट डेफिनेट नहीं है। अच्छा, अगर वो डेफिनेट हो जाएगा तो हम क्या लिख देंगे, दी एप्पल। दी एप्पल का मतलब क्या हो जाएगा, दिस या दैट, इसका मतलब दिस या दैट हो जाएगा, मतलब this member of the member का मतलब यहाँ पे फ्रूट है क्योंकि एप्पल फ्रूट्स की क्लास होती है, ठीक है। This member of the class apple, this member of the class apple या एप्पल क्लास, ठीक है। एप्पल्स का मतलब क्या मानोगे, ठीक है, इनका मतलब मैं आपको बताता हूं, इनका मतलब जाएगा दीज मेंबर्स, दोज भी हो सकता है depending on the situation, these members of the class apple, ठीक है। और दी एप्पल्स का मतलब भी हो जाएगा these members of the class apple. अब कुछ बच्चों को ये लगेगा, ठीक है, ये गड़बड़ हो गई, कुछ को ये लगेगा कि ये जो दी एप्पल्स है ये सही होना चाहिए, एप्पल्स नहीं होना चाहिए, अब लेकिन इंतजार करना, सब सही हो जाएगा, ठीक है। मतलब जजमेंटल मत बनना, जजमेंटल बनोगे तो मुझसे तो नहीं सीख पाओगे इंग्लिश, ठीक है, या मैं सिखा नहीं पाऊंगा, ऐसे ऐसे कर लीजिए, तो जजमेंटल मत होना, बस भरोसा रखना, समझ में सब आएगा और एकदम सही समझ में आएगा। तो एन एप्पल द एप्पल तो आपको क्लियर हो गया होगा कि अगर हमें पर्टिकुलर मेंबर को रेफर करना है और अगर वो पर्टिकुलर मेंबर डेफिनेट आइडेंटिटी का है तो हम एन एप्पल कहेंगे, जिसका मतलब हो जाएगा वन ऑफ द एप्पल्स, ठीक है। और अगर हम द एप्पल कहेंगे तो इसका मतलब जाएगा दिस या दैट एप्पल। अच्छा, लेकिन अगर वो पर्टिकुलर मेंबर्स जो हैं जिनको हम रेफर कर रहे हैं वो, अ, मतलब प्लुरल नंबर में, तो हम कैसे लिख सकते हैं। तो हमारे पास दोनों तरीके होते हैं, एप्पल्स भी होता है, द एप्पल्स भी होता है। कुछ बच्चे एप्पल्स को लेकर कंफ्यूज हो रहे होंगे कि एप्पल्स तो यहाँ पर है, यहाँ पर है, तो ये नहीं होना चाहिए। तो मैं आपको बता देता हूँ, एन एप्पल भी यहाँ पर है, यहाँ पर भी है, ठीक है। तो वो कंफ्यूजन छोड़ दो, अभी मैं समझा दूंगा। ये बस सीखो जो इतनी देर में मैंने समझा दिया, ठीक है। ठीक है। <coughs> तो यहां से हमने पढ़ा कि अगर हम एग्जाम्पल मान रहे हैं एप्पल को, एप्पल की जगह आप कुछ भी लिख सकते हो, डॉग भी लिख सकते हो, पैरेट भी लिख सकते हो, पीकॉक भी लिख सकते हो, काउ भी लिख सकते हो, हॉर्स भी लिख सकते हो, एलिफेंट, लॉयन, जो आपका मन करे वो लिख सकते हो, ठीक है। तो अगर हमने एप्पल लिखा और एप्पल को हम प्राइमरी मीनिंग में यूज करें किसी सेंटेंस में, तो हमें इसको यूज करना पड़ेगा द डिटर्मिनर के साथ में, और हमें कहना पड़ेगा दी एप्पल। दी एप्पल का मतलब द क्लास, नॉट मेंबर, ठीक है। लेकिन अगर हमें एप्पल को इसके सेकेंडरी मीनिंग में यूज करना पड़े, मेंबर्स को रेफर करना हो, ठीक है, तब हमारे पास क्या-क्या सिचुएशन होगी। तो हमारे पास देखो सिचुएशन ऐसी हो सकती है कि एक तो वो मेंबर जिसको हमें रेफर करना है वो जनरल हो, ठीक है, या पर्टिकुलर हो, पहला कैटेगराइजेशन। दूसरा कैटेगराइजेशन कि वो मेंबर सिंगुलर हो या प्लुरल हो। तो क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया। अगर मेंबर आपका जनरल है और सिंगुलर नंबर का है तो आप एन आर्टिकल यूज करोगे, ठीक है, और प्लुरल है तो आप कोई आर्टिकल नहीं यूज करोगे, प्लुरल नंबर यूज करोगे, ठीक है। मीनिंग क्या होंगे वो मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। एन एप्पल का मतलब उस सेंस में हो जाएगा any member of the class apple, और एप्पल्स का मतलब हो जाएगा any members of the class apple. मतलब बात वही है, सिंगुलर प्लुरल हो गया, बाकी सब सेम है। ओके, लेकिन अगर पर्टिकुलर मेंबर या पर्टिकुलर मेंबर्स को रेफर करना तो आपके पास क्या सिचुएशन होगी, तो आपके पास ये सिचुएशन होगी, an apple, the apple, apples या दी एप्पल्स। अब मैं एग्जाम्पल से ही बातें समझा देता हूँ, आ जाओ यहाँ पे देखो, ये लिखा हुआ है आपके पास, an apple is high in fibre and water, apples are high in fibre and water, the apple is high in fibre and water. अब इनको समझिए, इनके मीनिंग्स निकालते हैं। देखो इनके मीनिंग्स क्या हैं। यहां जो हमने an apple is high in fibre and water लिखा है, ठीक, इसका मतलब है एनी फ्रूट या मेंबर भी लिख सकते हो of the apple class, class is high in fibre and water, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब हो गया ये। चलो, इसका मतलब क्या हुआ, apples are high in fibre and water, इसका मतलब हो गया <coughs> any members of the apple class, members लिख दिया मैंने, कहते फ्रूट्स लिखना था, any fruits of the apple class are high in fiber and water.
ठीक, दी एप्पल, अब यहाँ पे एक बार ध्यान से समझना आप कि ये जो हमने एन एप्पल लिखा है, ठीक है, और एप्पल्स लिखा है, ये क्लास को नहीं रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्योंकि क्लास के लिए तो द एप्पल ही यूज होगा, वो तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, when you have to refer to the whole class, ठीक है, then you, you have to use the, because the class is by default definite. तो अगर हम एन एप्पल या एप्पल्स लिख रहे हैं तो इसका मतलब हम रेफर कर रहे हैं मेंबर्स को, हम क्लास को रेफर नहीं कर रहे, हम रेफर कर रहे हैं मेंबर्स को, ठीक है। एन एप्पल का मतलब एनी, ये जनरल सेंस है, ये, ये मेंबर्स जो है वो जनरल सेंस में रेफर किए जा रहे हैं, पर्टिकुलर में नहीं, ठीक है। अगर पर्टिकुलर में एन एप्पल हम लिख देंगे तो इसका मतलब जाएगा वन ऑफ द एप्पल्स, जो कि यहाँ पे नहीं है, ठीक है। वो कॉन्टेक्स्ट से हमें पता करना पड़ता है कि ये जनरल है या डेफिनेट है। एप्पल्स भी यहाँ पे जनरल ही है। तो ये जो एन एप्पल है और एप्पल्स है, ये अपने सेकेंडरी मीनिंग में यूज हो रहे हैं, ये इनका सेकेंडरी मीनिंग है, सेकेंडरी, क्योंकि ये मेंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, क्लास को नहीं। लेकिन जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था कि सेकेंडरी मीनिंग को प्राइमरी मीनिंग के थ्रू रिप्लेस किया जा सकता है। Primary meaning can represent the secondary meaning, whether that is in total और इन होल, ठीक है। तो अगर हम उसको चाहें तो दी एप्पल से भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, the apple is high in fibre and, uh, fibre and is high in fibre and water. अच्छा, इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब हो जाएगा the apple class of fruits is high in fiber and water, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, ये जो द एप्पल हमने लिखा है ना, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? क्लास को। ये देखो यहाँ पे भी लिखा हुआ भी है, the apple class of fruits is high in fibre and water. तो अब हम देख रहे हैं कि तीनों सेंटेंस का प्रेडिकेट सेम था, वही आर वाला डिफरेंस है उसको हटा देना, बाकी प्रेडिकेट सेम था, एन एप्पल, एप्पल्स और द एप्पल सबके मीनिंग सेम है। लेकिन यहाँ पे अगर ध्यान से देखने वाली बात यह कि ये जो हमने फर्स्ट टू सिचुएशंस लिखी हैं, जिनमें हमने लिखा एन एप्पल या एप्पल्स, ये है सेकेंडरी मीनिंग, क्योंकि ये क्लास को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, ये इंडिविजुअल को रेफर कर रहे हैं, तो ये है सेकेंडरी मीनिंग। एन एप्पल और एप्पल्स में जो हम एप्पल वर्ड यूज कर रहे हैं वो सेकेंडरी मीनिंग में यूज कर रहे हैं। दी एप्पल में ये प्राइमरी है, यहां पर ये है प्राइमरी, ठीक है। लेकिन हम देख रहे हैं कि वो जो हमारे सेकेंडरी मीनिंग्स थे, मतलब जो सेकेंडरी मीनिंग के कॉमन नाउन्स थे, वो जो मीनिंग कन्वे कर रहे थे वही हमने प्राइम, मतलब प्राइमरी मीनिंग का नाउन यूज करके और कन्वे कर दिया, ठीक। द, द एप्पल का मतलब the class which is primary meaning, apples and an apple means member, okay, general category के members which is secondary meaning. तो सेकेंडरी मीनिंग को प्राइमरी मीनिंग ने रिप्लेस कर दिया, मीनिंग भी गलत नहीं हुआ, मीनिंग में कोई चेंज भी नहीं हुआ और सेंटेंस भी सही, ठीक। तो कहने का मतलब ये तीनों सही, तीनों का मीनिंग सेम।
लेकिन अब समस्या कहाँ शुरू होती है? समस्या यहाँ शुरू होती है, लोग इसको वाइसे वर्सा सही मान लेते हैं। वो ये मान लेते हैं कि सेकेंडरी मीनिंग को अगर प्राइमरी मीनिंग रिप्लेस कर रहा है तो जब जरूरत पड़ेगी तो प्राइमरी मीनिंग को सेकेंडरी मीनिंग से रिप्लेस कर देंगे। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। अब यहाँ ये, ये जो हमने लिखा ना, the apple is a widely grown species of fruits, क्या हम इसको an apple is a widely grown species of fruit fruits या हम इसको apples are a widely grown species of fruits लिख सकते हैं? नहीं पॉसिबल है, नहीं पॉसिबल है। ठीक है, कैसे हमें पता चला ये नहीं पॉसिबल है और क्यों नहीं पॉसिबल है? ठीक है, तो मैं आपको बताता हूं। देखिए ये, ये ऑनलाइन में ये बोर्ड छोटे पड़ जाते हैं, ऑफलाइन में बोर्ड बहुत बड़ा मैं यूज करता हूँ क्लासरूम में। ये चलो मैं समझाता हूँ, यहीं पे कहीं पे छोटा सा एक मतलब एक आपको पिक्चराइजेशन <laughs> देना पड़ेगा, समझ जाओगे। रुक जाओ, देखिए ये तो कलर ऑलरेडी यूज हो रहा है, ये कर लेते हैं। जैसे ये एप्पल है, ये है क्लास दी एप्पल, ये है क्लास, ठीक है। और इसके अंदर जो एप्पल्स हैं, अगर हम उनको जनरल सेंस में रेफर कर रहे हैं, ठीक है, तो वो ये या तो है एन एप्पल, एन का मतलब एनी, कोई भी, मतलब बात घुमा फिरा के एक ही है, ठीक है, या एप्पल्स, एप्पल्स का मतलब एनी एप्पल्स। लेकिन ये है सेकेंडरी। अब आपको समझना ये है कि ये जो पूरी बाउंड्री है ना, बाउंड्री, ये जो पूरी क्लास है, इसके अपने एट्रीब्यूट्स हैं, ठीक है, और इसके अंदर जो मेंबर्स हैं उनके अपने एट्रीब्यूट्स हैं। अब जो मेंबर्स के एट्रीब्यूट्स हैं वो पूरी क्लास के एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं। जैसे वो हमने पढ़ा था कि the links are made of gold, then the chain is made of gold. अगर भाई लिंक्स गोल्ड के बने हुए हैं, ठीक है, तो पूरी चेन ही गोल्ड की बनी हुई है। अगर लिंक्स वीक हैं तो चेन भी वीक है, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। तो जो मेंबर्स के एट्रीब्यूट हैं, जो general attribute of the member है, वो एट्रीब्यूट ऑफ द क्लास होगा होगा, ठीक है, क्योंकि क्लास उन्हीं मेंबर से मिलकर बनी है, तो अगर जो क्लास का एट्रीब्यूट, मेंबर्स का एट्रीब्यूट है वो क्लास का भी होगा। लेकिन अगर कोई ऐसा एट्रीब्यूट है जो स्पेसिफिकली मेंबर के लिए तो है, क्लास के लिए नहीं है, मतलब क्लास के लिए बट मेंबर्स के लिए नहीं है, तब आप क्या करोगे? तब आप प्राइमरी को सेकेंडरी से रिप्लेस नहीं कर पाओगे, क्योंकि प्राइमरी के जो अपने एट्रीब्यूट हैं कोई जरूरी नहीं है उसके मेंबर्स पे एप्लीकेबल हो। जैसे यहाँ पे जो हमने स्पीसीज लिखा है, इस पर्टिकुलर एग्जांपल में अगर हम देखें तो जो हमने स्पीसीज लिखा है, स्पीसीज क्लास होती है, मेंबर नहीं होती है, ठीक है। जैसे हमने ड्राइवर पढ़ा था, तो ड्राइवर क्या है? कैटेगरी है। अगर मान लो सरल ड्राइवर है, मोहन ड्राइवर है, कमल ड्राइवर है, मोहन, सब, ये सब ड्राइवर हैं, तो ड्राइवर क्लास है, आप मान लीजिए कि स्पीसीज है, ठीक है। सरल, मोहन, विमल, ये सब क्या है? उसके मेंबर्स हैं, ठीक।
तो स्पीसीज होती है ना, वो हमेशा टोटल होती है, वो हमेशा क्लास होती है। तो ये जो हमने लिखा the apple is a widely grown species of fruits, ठीक, तो यहाँ पर हमें स्पीसीज से पता चल गया कि you are referring to the class, क्योंकि species means class, species doesn't mean member, ठीक है। तो अगर ये क्लास है तो क्लास के लिए तो हमने पढ़े थे कि भाई द एप्पल ही लिखना पड़ेगा, क्योंकि क्लास को अगर आपको रेफर करना है तो क्लास इज सिंगुलर। एक तो पहली बात क्लास सिंगुलर होती है पूरी, जब आप किसी चीज को एज अ होल रेफर कर रहे हो तो वो सिंगुलर रहेगी हमेशा, ठीक है। और दूसरा वो बाय डिफॉल्ट डेफिनेट होती है तो द लिखना पड़ता है। तो यहाँ पे जो हमने द एप्पल लिखा है, ठीक है, इसको आप an apple is a widely grown species of fruit लिखोगे तो गलत हो जाएगा, apples are a widely grown species of fruits लिखोगे तो भी गलत हो जाएगा, because you are not referring to the member, members are out of context here, we are just referring to the whole class, हमें पूरी क्लास को रेफर करना है तो आपको द एप्पल ही लिखना पड़ेगा। ये मैं आपको समझाना चाह रहा हूं। प्राइमरी मीनिंग को अगर रेफर करना है तो सेकेंडरी मीनिंग उसको रिप्रेजेंट नहीं कर पाएँगे, सेकेंडरी को प्राइमरी रिप्रेजेंट कर सकता है, not always but most of cases में कर सकता है। फिर देखिए हमने लिखा the apple originated in Central Asia. अब ये जो हमने the apple originated in Central Asia लिखा है, अगर हम इसको an apple originated in Central Asia लिखना चाहें, ठीक है, या हम इसको apples originated in Central Asia लिखना चाहें, तो मीनिंग बदल जाएँगे और सेम मीनिंग नहीं रह जाएगा, ठीक है, क्योंकि ओरिजिन जो है वो क्लास का, क्लास कहाँ ओरिजिनेट हुई as a whole, not members, ठीक है, कि एक एप्पल, दो एप्पल, तीन एप्पल वहाँ ओरिजिनेट हुए, बाकी कहीं ओरिजिनेट हुए, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये जो हमने लिखा the apple originated in Central Asia, ठीक है, इसमें भी हमें क्लास को रेफर करना है, origin of the class, not of the member. Origin class का, मेंबर का नहीं। मेंबर्स तो फिर ओरिजिन हुए सेंट्रल एशिया में, फिर उसके बाद तो पूरी दुनिया में एप्पल उगते हैं लगभग, ठीक है। तो we have to refer to the class, not to the member. तो अगर मेंबर को रेफर ही नहीं करना है, members are out of context, अगर मेंबर्स आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो जाते हैं ऐसी सिचुएशन में तो आप भूल जाओ एन एप्पल और एप्पल्स, फिर आपको दी एप्पल ही लिखना पड़ेगा। ये आपको समझना है। अब जब ये बातें समझ में आ गई हो, क्योंकि हम काफी देर से डिस्कस कर रहे हैं, अब मैं आपको ले आता हूं आपके इस एग्जाम्पल पे, काउ वाले एग्जाम्पल पे, ठीक है। काउ को लेकर पहले देखिए मैं आपको समझा देता हूं मसला क्या है। भाई काउ का मतलब आप क्या मानोगे, ठीक है, काउ कॉमन नाउन है, काउ क्या है, कॉमन नाउन। तो हमने पढ़ा कॉमन नाउन्स काउंटेबल होते हैं, ठीक है, एक चीज, दो नंबर होते हैं उनके सिंगुलर प्लूरल, दूसरी बात। तीसरी बात जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि तीसरी नहीं एक्चुअल में प्राइमरी है, वो ये कि कॉमन नाउन्स के दो मीनिंग होते हैं, एक होता है प्राइमरी मीनिंग, ठीक है, और एक होता है सेकेंडरी मीनिंग, ठीक है। तो अगर हम काउ की बात करें तो इसका प्राइमरी मीनिंग क्या हो जाएगा, प्राइमरी मीनिंग काउ का हो जाएगा <coughs> A class of animals. Cow animals के क्लास है। जैसे एप्पल जो है वो क्लास ऑफ फ्रूट्स है, वैसे ही काउ जो है वो क्लास ऑफ एनिमल्स है। अच्छा, सेकेंडरी मीनिंग में काउ का मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब हो जाएगा अ मेंबर, एन एनिमल भी लिख सकते हो या मेंबर लिख सकते हो, वो देख लेना आपने, ठीक है। आप चाहो तो एन एनिमल भी लिख सकते हो, मैं एनिमल ही लिख देता हूँ, या चलो मेंबर ही लिखो, a member of the cow class, जो हमने क्लास काउ डिस्कस की उसका कोई मेंबर। यहां तक क्लियर, ठीक है। तो काउ के दो मीनिंग हो सकते हैं, cow means the class, cow means the member of the class. अब हमने पढ़ा कि जब हम इनको सेंटेंस में यूज करेंगे तो हम इनको रेफर कैसे करेंगे, डिटरमिन कैसे करेंगे कि whether we are talking about the class और द मेंबर, ठीक है। तो बता दिया, अगर आप इसको एज ए क्लास रेफर करोगे तो आपका इसमें एक ही ऑप्शन है, द काउ, और कुछ नहीं, बस खत्म, ठीक है। अगर आप इसको एज अ मेंबर रेफर करोगे तो फिर आपके पास क्या क्या ऑप्शन है, तो आपको देखना पड़ेगा कि मेंबर कैसा है, मेंबर जनरल है, ठीक है, या मेंबर पर्टिकुलर है, कि मेंबर जनरल है या मेंबर पर्टिकुलर है, ठीक है। अब है क्या कि अगर मेंबर आपका जनरल है, अगर मेंबर आपका जनरल है, जनरल, तब आपके पास दो ऑप्शन है। एक ऑप्शन है अ काउ, ठीक है, दूसरा ऑप्शन है काउज। अ काउ का मतलब हो जाएगा any member of the cow family या any cow of the class, ठीक है, और काउज का मतलब हो जाएगा एनी काउज, एनी मेंबर्स। अच्छा, अगर पर्टिकुलर मेंबर की बात हो रही है तब आपके पास क्या ऑप्शन है, तब आपके पास ऑप्शन है एक तो ये कि आप लिखो अ काउ, दूसरा ऑप्शन है आप लिखो द काउ। अ काउ का मतलब हो जाएगा one of the cows, the cow का मतलब हो जाएगा दिस काउ, ठीक है। या फिर आपके पास एक ऑप्शन और भी है, आप लिखो काउज या द काउज। मतलब ये पूरा कॉन्सेप्ट है जो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। आ गया होगा तो बात समझ में आ जाएगी, नहीं आया तो फिर बात गई, ठीक है। तो ये काउ को लेकर मैंने आपको समझा दिया। अब हम इसको एग्जांपल्स की मदद से देखते हैं। <laughs> यहां तक सही सलामत हो, यहां तक सही सलामत आ गए हो तो आ जाओ देखते हैं। अब जैसे हमने लिया रेफरिंग टू द क्लास, अगर हमें पूरी क्लास को रेफर करना है तो हम पढ़ चुके हैं कि हमें द आर्टिकल लिखना पड़ता है। तो ये जो हमने द काउ लिखा है तो द काउ का मतलब क्या हो गया, the class of animals, the class as a whole of animals, animals की एक class, this class of the animals, ठीक है, जिसको हम कहते हैं काउ। ओके, अब <clears throat> इसको किसी सेंटेंस वगैरह में यूज करना हो तो आप कैसे यूज करोगे, आप इसको ऐसे यूज कर लीजिए, आप इसको ऐसे यूज कर लीजिए, the cow is a four footed animal.
The cow is a four footed animal, कि काउ एक चार पैर वाला जानवर होता है, ठीक है, और हमें पता है कि पूरी क्लास के लिए एप्लीकेबल बात है, तो ये द काउ यहाँ पे हमारा सही है, गलत नहीं है, ठीक है। The cow is a four footed animal, the cow का मतलब the class, it refers to the whole class. हालांकि इसको लेकर मैं भी थोड़ा आपको एक्सप्लेन करूंगा, आपके दिमाग में अगर कोई डाउट आया तो बिल्कुल सही है, जायज़ है, आना चाहिए, लेकिन अभी मैं इसको आगे एक्सप्लेन करता हूँ आगे। तो द काउ क्लास हो गई, ठीक है। अब आगे आते हैं, अब मान लीजिए हमें क्लास को नहीं, हमें रेफर करना पर्टिकुलर मेंबर्स को। यहाँ पे थोड़ा ध्यान देते रहना, ये ऊपर भी कुछ लिखा हुआ है, आप लोग इस पर पूरा बराबर ध्यान रखें, द क्लास, और अब हम पर्टिकुलर मेंबर्स, ठीक है। अब मान लीजिए हमें पर्टिकुलर मेंबर्स का रेफर करना है, तो पर्टिकुलर मेंबर्स के लिए हमने लिख दिया भाई अ काउ। तो अ काउ का मतलब हम क्या माने, ठीक है। अगर पर्टिकुलर में अ काउ यूज कर रहे हो, ए एन आर्टिकल यूज कर रहे हो पर्टिकुलर मेंबर को रेफर करने के लिए, तो इसका मतलब देखो क्या हो जाएगा, वन ऑफ द एनिमल या one of the members of the cow class. ये जो काउ क्लास है, इस क्लास का कोई एक मेंबर, वन ऑफ, ठीक है। द काउ का मतलब क्या हो जाएगा, <coughs> द काउ का मतलब हो जाएगा दिस या that member of the cow class, ठीक है। काउस का मतलब क्या हो जाएगा, दीज या those members of the cow class. The cows का मतलब क्या हो जाएगा, इसका भी मतलब हो जाएगा these members of the cow, these या दोज मतलब समझ लेना अपना काउ क्लास। <coughs> ये मीनिंग्स हो जाएंगे। अभी बात मैं एग्जांपल्स की मदद से तुम्हें समझाता हूं। मतलब ये तो अ काउ का मतलब मानना है तुम्हें, द काउ का मतलब ये हो गया, ये इनके मीनिंग्स हो गए। अब इनको सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे, वो प्रैक्टिकल सेंटेंसेस क्या होंगे, अच्छा वो भी देख लेते हैं। जैसे हमने लिखा, जैसे हमने लिखा a cow is resting under the tree, ठीक है। A cow is resting under the tree का मतलब क्या हो गया, one of the members of the cow class, मतलब एक पर्टिकुलर है बट वो डेफिनेट नहीं है कि किसकी गाय है, कौन सी वाली गाय है, किस तरीके की गाय है, तो वो भी हमारे लिए डेफिनेट नहीं है, तो हमने आर्टिकल ए लिख दिया। चलो दूसरा देखो, दूसरा मैंने लिखा I bought the cow for rupees fifty thousand, ठीक है। अब मैंने कहा I bought the cow for rupees fifty thousand. The cow का मतलब क्या हो गया, this member of the cow family, cow family का ये वाला जो मेंबर है जो मेरे यहाँ है या जो मेरे पास है, उसको मैंने पचास हजार रुपए का खरीदा, तो ये द काउ का मतलब हो गया। अब आ जाते हैं काउज, इनका क्या मसला होगा, तो देखो मैं बताता हूं। Cows are returning, ठीक है, from the fields, from the meadows, ठीक है, और हमने लिखा the cows are returning from the meadows, ठीक है। तो अब हमें यहां पर यह समझना है कि ये क्या मसला है भाई, ये तो हमने दोनों बातें अलग अलग आर्टिकल साथ लिख दी तो मीनिंग बदल जाना चाहिए। तो मैं आपको बताता हूँ ऐसा होता नहीं है। देखिए मान लीजिए कोई लोग हैं गाय चराने गए, ठीक है, और गाय चरा रहे हैं, शाम हो गई, गाय अब मीडोज से वापस आ रही हैं, ठीक है, तो हमने कहते cows are returning from the meadows. अगर हम यहाँ पे द काउज कहते हैं तो भी ठीक है, नहीं कहते हैं तो भी ठीक है। अब होता क्या है कि जो नाउन्स हैं जो जनरल हैं, और मतलब आपको पता है कि काउज सारी की सारी काउज जो काउज हैं वो वापस आ रही हैं, तो you can simply say cows कि गाय वापस आ रही हैं, ठीक है, तो हमारी गाय हैं जो भी गाय हैं वो हो गई। अब हमें ये पता है कि ये पूरी गाय की तो बात नहीं हो रही, दुनिया भर की जितनी काउज हैं उन सब की तो बात नहीं हो रही है, ये पर्टिकुलर मेंबर्स की बात हो रही है, ठीक है। बट उसको डिफाइन करना जरूरी नहीं होता अगर वो प्लुरल है तो, ओके। अगर उसको आपको एम्फेसाइज करना है तो द लिखिए, नहीं एम्फेसाइज करना है तो पर्टिकुलर प्लुरल मेंबर्स को प्लुरल नाउन में बिना आर्टिकल के रेफर किया जा सकता है। मैं यहाँ पे एक चीज आपसे और कहना चाहूंगा, ये जो द हमने लिखा है यहाँ पर, ठीक है, ये द आइडेंटिटी का डिटर्मिनर है, ये द आइडेंटिटी को नहीं, ये एम्फेसाइज करने का डिटर्मिनर है। काउज को एम्फेसाइज करने के लिए लिखा गया, ये आइडेंटिफाई करने के लिए नहीं लिखा गया। मैं भी समझाता हूँ, ठीक है। अब फिर हमने लिखा the cows are returning from the meadows, इसका भी मतलब यही है। अब हमें पता है ये जो काउज और द काउज हमने लिखा है मेंबर्स हैं, ये क्लास नहीं है, क्योंकि we are not talking about all the cows in the world, we are talking about some members, ठीक है। तो फिर इसमें डिफरेंशिएट कैसे करें, तो मैंने आपको बताया क्या कि ये जो द है, जब हम प्लुरल नाउन के साथ में, जब हमें मेंबर्स को प्लुरल फॉर्म में रेफर करना होता है उनके साथ हम द लिखते हैं, वो हमेशा उनकी आइडेंटिटी का मतलब डिटर्मिनर नहीं होता है, क्योंकि अगर आपको आइडेंटिफाई करने की जरूरत ही ना पड़े तो आप क्यों करोगे। देखो ये तो सबको पता है कि हम द आर्टिकल का यूज किसी भी सेंटेंस में कब करते हैं, जब हमें विच वन या विच वंस को रिप्लाई करना हो, ठीक है। अब मान लीजिए चार पांच लोग हैं, उनके पास बीस चालीस गाय हैं, वो गाय चराने के गए वापस, अब गाय वापस आ रही हैं घर पे, तो उनको बताना नहीं है विच काउज, उनको नहीं बताना है कि which cows are returning from the meadows, they know it, you don't have to identify कि ये वाली गाय कि वो वाली गाय कि ये वाली काउ या वो वाली काउ। तो आप छोड़ो, आर्टिकल यूज करने की जरूरत नहीं है, because the identity, you, you are not going to define the identity of the cows, which cows are returning. We know हमारी गाय वापस आ रही है, तो बस बात खत्म हो गई। You simply say cows, cows are home. लेकिन अब मान लीजिए कुछ लोग हैं वो जानवर चराने के लिए ले गए, उसमें काउज भी हैं, बफेलोज भी हैं, ठीक है, गॉट्स भी हैं, शीप भी हैं। अब उसमें जो काउज हैं वो वापस आ रही हैं, बफेलोज, ठीक है, या गॉट्स या शीप वो वापस नहीं आ रही हैं। तो <laughs> आपको लिखना पड़ेगा द काउज। द काउज का मतलब only cows, you have emphasised, ये आपने आइडेंटिफाई नहीं किया काउज को, ये एम्फेसाइज किया गया कि जो गाय हैं वो वापस आ रही हैं, the other animals are not, बाकी नहीं आ रहे, ठीक। तो आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि जब हम ये लिखेंगे the members of the cow family, ठीक है, और the members of the cow family, तो जब हम काउज लिखते हैं तो ये क्या है, जनरल बात है, और द काउज जब हम लिख देंगे तो यहाँ पे एक मीनिंग अंडरस्टूड हो जाएगा। वो मीनिंग क्या होगा, वो मीनिंग ये होगा and not the other animals, जो बाकी है वो वापस नहीं आ रहा है। तो ये जो यहाँ पे द हमने यूज किया है, ये द, ये एम्फेसाइज करने के लिए लिखा गया डिटर्मिनर है, ठीक है, ये है डिटर्मिनर ऑफ एम्फेसिस, ठीक है, ये एम्फेटिक डिटर्मिनर है, एम्फेसाइज करने के लिए लिखा गया। ये जो द लिखा गया है यहां पर, कहां लिखा था, ये वाला द, ये आइडेंटिटी का डिटर्मिनर है। लैंग्वेज टेढ़ी चीज होती है, इसमें बेसिक्स बहुत होते हैं, एक आधा भी बेसिक हमें पता ना हो तो फिर हमें चीजें रट्टा मारनी पड़ती हैं, समझ में आती नहीं कई बार, ठीक है। बट अच्छी बात है कि तुम मुझसे पढ़ रहे हो, मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूँ, <laughs> ठीक है, जो भी खैर। तो यहाँ पे जो हमने लिखा ना, I bought the cow for rupees fifty thousand, ये काउ जो है यहाँ पे द जो हमने लिखा ये डिटर्मिनर ऑफ आइडेंटिटी है, ठीक। लेकिन यहाँ पे जो हमने लिखा the cows are returning from the meadows, ये कोई जरूरी नहीं, द, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि आइडेंटिटी का नहीं हो सकता प्लूरल नाउन्स के साथ में, हो सकता है जब जरूरत पड़े तब, नहीं जरूरत पड़ेगी तो आप नहीं इसको यूज करते हो, ठीक है। लेकिन ये एम्फेटिक भी हो सकता है कि ये इस बात को एम्फेसाइज कर रहा है कि केवल काउज जो हैं वो वापस आ रही हैं मीडोज से, बाकी जानवर वापस नहीं आए, ठीक। तो कुल मिला के बात यह है कि जब हमें कभी किसी क्लास के पर्टिकुलर मेंबर्स को रेफर करना होता है, ठीक है, जैसे हम काउ को एग्जांपल मान के यहाँ पे सारी बातें डिस्कस करें तो हम कैसे कैसे कर सकते हैं वो हमने पढ़ लिया, a cow, the cow, cows, the cows, और इनके क्या मीनिंग होते हैं वो सामने लिखे हुए हैं, एग्जाम्पल्स नीचे लिखे हुए हैं, इससे समझिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं बात करते हैं जनरल की।
भाई जनरल के केस में क्या होता है, अगर मान लो हमें जनरल मेंबर्स की बात करनी हो, पर्टिकुलर की बात करनी है तब तो ये हो गया, जनरल की बात करनी है आप कैसे करेंगे? तो जनरल के लिए देखिए <coughs> या तो अ काउ या काउज, क्योंकि जनरल है तो आप द तो भूल जाइए, न द काउ न द काउज, वो तो खत्म आपके ऑप्शन, ठीक है। जनरल में रेफर करना है अगर आपको मेंबर को किसी क्लास के, तो आपके पास में दो ही ऑप्शन है, सिंगुलर नंबर में यूज कर रहे हो मेंबर को तो ए एन आर्टिकल यूज कर लीजिए, प्लूरल में यूज कर रहे हो तो छोड़ो आर्टिकल, ठीक है। द आप केवल पर्टिकुलर डेफिनेट के सेंस में यूज कर पाते हो। अ काउ का मतलब क्या हो जाएगा जब हम जनरल में यूज करते हैं, तो मैंने तुम्हें बताया था, अगर ध्यान रह गया तो ठीक है, नहीं तो मैं देखो बताता हूँ, ये देखो यहाँ लिखा होगा। जब हम जनरल में यूज करते हैं किसी मेंबर को सिंगुलर नंबर में ए एन आर्टिकल के साथ में, तो उसका मतलब ये होता है any member of the class apple. Cow की बात करेंगे, अ काउ लिख देंगे तो उसका मतलब हो जाएगा any cow of the class या any member of the cow class. और जब प्लूरल लिखेंगे तो इसका मतलब क्या है, एनी मेंबर्स, तो इसका मतलब आप मान लोगे एनी काउज। तो यहां देखो ये जो हमने लिखा अ काउ और काउज, पहले तो मैं इनके मीनिंग बता देता हूं। एन अ काउ का मतलब हो जाएगा एनी मेंबर या any animal of the cow class, cow class का कोई भी मेंबर। और काउज का मतलब क्या हो जाएगा, any members of the cow class, ठीक है, any members of the cow class. ये मीनिंग अ काउ का मतलब और काउज का मतलब जब आप जनरल मेंबर को रेफर करोगे तो ये माने जाएंगे या ये होते हैं, ठीक। यहां पर एक छोटा सा पॉइंट मैं आपको ऐसे ओरली बता देना चाहता हूं, क्योंकि अब कॉन्सेप्ट में ना बहुत से मतलब छोटे छोटे कॉन्सेप्ट यूज हो रहे हैं। तो एनी का मतलब तुम लोग अगर जानते हो तो ठीक है, एनी एक ऐसा डिटर्मिनर होता है जो कि नॉन असर्टिव वर्ड्स की कैटेगरी से होता है, और एनी का मतलब कोई भी हो सकता है, सभी भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं, मतलब एनी का मीनिंग कभी क्लियर नहीं होता, यह ध्यान रखना है, ठीक है। Anyone can join this group, anyone का मतलब कोई भी, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, मतलब indirectly each everyone can join, सारे ही आ जाओ, ठीक है। और you can pick any of these books, इनमें से कोई भी बुक एक ले लो, ठीक है। किसी पर्सन ने कहा I need a book to read, मुझे एक बुक चाहिए पढ़ने के लिए, और मान लीजिए मेरी लाइब्रेरी में सौ डेढ़ सौ बुक है, मैंने कहा you can take, you can pick any book, कोई भी बुक ले लो। तो यहाँ पे एनी का मतलब हो गया सब में से कोई भी जो तुम पिक करोगे वो कोई भी हो सकता है, लेकिन वो कवर सबको कर रहा है, लेकिन पिक तुम्हें एक कोई करना है। तो ये जब हम लिखते हैं ना any member of the cow class, general बात, कोई भी मेंबर, चाहे ये वाला, चाहे वो वाला, चाहे यहाँ वाला, चाहे वहां वाला, चाहे इंडिया में जो काउ है वो, चाहे अमेरिका में जो काउ है वो, ठीक है। अच्छा, काउस का मतलब एनी मेंबर्स, यही बात अब प्लूरल नाउन्स के साथ में कही जा रही है। <coughs> अब इसको एग्जांपल के साथ में समझते हैं। जैसे हमने लिखा <coughs> A cow has four legs and two horns. या जैसे हमने लिखा cows have four legs and two horns. तो देखो इनके मतलब क्या हुआ, जैसे एग्जांपल लिख दिया, आप समझ रहे हो एक ही सी बात मैंने लिख दी क्योंकि वो मीनिंग एक ही होता है, ठीक है। तो a cow has four legs and two horns, इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब हो गया कि एनी काउ या any member of the cow family या any member of the cow class has four legs. कोई भी मेंबर हो काउ क्लास का, उसके चार टांग और दो सींग होंगे। Cows have four legs and two horns, इसका मतलब ये हो गया कि any members of the cow class, कोई भी मतलब काउ क्लास का मेंबर होगा, कोई भी गाय होगी, ठीक है, मतलब जिसकी क्लास काउ होगी उस ऐसा कोई भी एनिमल जो है उसके फोर लेग्स होंगे और टू हॉर्न्स होंगे। तो इस तरीके से आप यूज करोगे। और ये जनरल है, मतलब ये जनरल मतलब we are not referring to some particular, ये पर्टिकुलर मेंबर की बात नहीं हो रही, ये जनरल मेंबर्स की बात हो रही है। अच्छा, अब हम जनरल मेंबर्स की बात करते हो तो वो जनरल कैरेक्टरिस्टिक होता है। भाई जब आप जनरल मेंबर्स की बात करते हो तो वो जनरल कैरेक्टरिस्टिक होता है क्लास का। अगर जनरल कैरेक्टरिस्टिक क्लास का होता है तो जो क्लास के लिए यूज होने वाला प्राइमरी नाउन होता है वो उसको रिप्लेस कर सकता है। कहने का मतलब ये है कि ये जो तुमने लिखा है a cow has four legs and two horns, तो ये तो जनरल ये तो जनरल कैरेक्टरिस्टिक हो गया पूरी क्लास के मेंबर्स का कि भाई काउ एक क्लास है, उस क्लास में जितने भी मेंबर्स हैं ये उन सबका जनरल एट्रीब्यूट हो गया, जनरल, ठीक है। तो अगर ये जनरल एट्रीब्यूट है तो इसका मतलब ये सारी क्लास पे एप्लीकेबल हो गया, सारी क्लास पे एप्लीकेबल हो गया, तो जो क्लास का अपना नाउन होता है द, द काउ, वो इसको रिप्लेस कर देगा, क्योंकि primary meaning can replace the secondary. तो हम इसको चाहें तो the cow has four legs को, a cow has four legs को ऐसे भी लिख सकते हैं, the cow has four legs and two horns, ठीक है, और ये लो सही, वो भी सही, ये भी सही, ठीक है। अच्छा <coughs> फिर वही बात यहां पर भी है, cows have four legs and two horns, तो इसको भी आप ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। The cow has, the cow has four legs and two horns, ठीक है, तो ये एक ही बात हो गई। अब यहीं पे लोगों को कंफ्यूजन हो जाता है, वो ये सोचते हैं कि अ काउ जो है उसको हम द काउ से रिप्लेस कर पा रहे हैं। भैया देखो हमने क्या किया, यहां पर हमने अ काउ की जगह द काउज लिख दिया, ठीक है, काउज की जगह द काउ लिख दिया। तो बच्चा सोचता है फिर फर्क क्या हुआ, <laughs> फिर तो कभी द काउ गलत ही नहीं होना चाहिए जब हम जनरल में रेफर करते हैं मेंबर्स को, ठीक है, तो उसकी जगह जो प्राइमरी मीनिंग का नाउन होता है क्लास को रेफर करता है उसको द के साथ में यूज कर लो, ठीक है। जब भी लिखा हो a cow has four legs and two horns, तो हटाओ, उसकी जगह लिखो द काउ। बट मैंने एक बात और भी कही थी, क्या, कि जो सेकेंडरी मीनिंग है उसको प्राइमरी मीनिंग रिप्रेजेंट कर सकता है, बट जब आप बात केवल प्राइमरी की करोगे तो सेकेंडरी उसको रिप्लेस नहीं कर पाएगा। मतलब ये है कि जब आप मेंबर्स को जनरल में रेफर करते हो और अगर कोई ऐसा कैरेक्टरिस्टिक है मेंबर का जो हर एक मेंबर के लिए एप्लीकेबल है, जनरल कैरेक्टरिस्टिक हो गया सारे मेंबर्स का, तो फिर वो क्लास का भी कैरेक्टरिस्टिक माना जाएगा। तो जो क्लास को रेफर करने के लिए प्राइमरी मीनिंग होता है the cow, the apple, the parrot, the peacock, वो उसको रिप्लेस कर देगा। बट इसका मतलब तुम ये मत मान लेना है कि जब हम पूरी क्लास को रेफर कर रहे होंगे तो जो पूरी क्लास है उसको भी फिर अ काउ या काउज उसको रिप्लेस कर देगा। सेकेंडरी जो होता है वो पार्ट होता है, मेंबर होता है, प्राइमरी क्लास होता है। क्लास मेंबर्स को कवर कर सकता है, मेंबर्स क्लास को नहीं कवर कर सकते, because part is always smaller than the total, क्योंकि पार्ट जो होता है वो हमेशा ही स्मॉलर देन द टोटल होता है। चलो अब इस बात को हम प्रैक्टिकली समझते हैं। यहाँ आ जाइए, ये कुछ क्वेश्चंस हैं, प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं तुम लोगों के लिए। हालांकि वैसे तो मुझे ये लेक्चर लेना चाहिए था लाइव क्लास में, ठीक है, बट मुझे पता था एक तो ये कॉन्सेप्ट बहुत ट्रिकी है, ठीक है, मतलब ट्रिकी नहीं है लेकिन छोटे-छोटे बहुत से कॉन्सेप्ट्स एक साथ में काम करने लग जाते हैं। दूसरा, लाइव क्लास में बच्चों में डिसिप्लिन नहीं होता है, मतलब तुम लोग अच्छा मानोगे बुरा मानोगे इस बात का, वो अपना देख लेना, वो तुम्हारी मर्जी है, लेकिन मैं मतलब पढ़ना चाहिए लाइव में, पढ़ाना चाहिए लाइव में, ठीक है, ऑफलाइन पढ़ना चाहिए तो सबसे अच्छा होता है, लेकिन ऑनलाइन में बच्चों में सब ढंग की कमी होती है। ज़्यादातर बच्चे हमारे चैनल पे तो खैर अच्छे होते हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं वो वास्तव में पूरा गुड़ गोबर कर देते हैं। तो इसलिए मैं इसको आपको वीडियो रिकॉर्ड करके मैंने पहले पढ़ाया, फिर आपको ये वीडियो दे रहा हूँ। तो वैसे तो जितना डायलॉग होता है, नॉलेज जो होती है वो अंदर से बाहर निकलती है, हमारे अंदर ही नॉलेज होती है कि बाहर नहीं होती है, ठीक है। आ, कोई यूट्यूब चैनल ज्वाइन करने से, किसी के वीडियो देखने से नॉलेज नहीं उतनी बाहर आती है जितनी अगर अपने अंदर हम ढूंढें तो बाहर आती है। बस समस्या ये होती है हम अपने अंदर अपने को ढूंढें कैसे, हमें तरीका नहीं पता, कहाँ से ढूंढना शुरू करें, कैसे ढूंढें, क्या ढूंढें अपने अंदर, ये कुछ हमें पता नहीं होता। तो उसके लिए हमें कोई गाइड चाहिए होता है, कोई हमें काउंसलर चाहिए होता है, ठीक है, कोई हमें ऐसा पर्सन चाहिए होता है कि जो हमारी उसमें हेल्प कर दे कि भाई ऐसे आप खुद को ढूंढ सकते हो, अपने अंदर चीज़ों को ऐसे आप मतलब रियलाइज़ कर सकते हो। वो डायलॉग के थ्रू होता है, डायलॉग, वार्तालाप आपस में कि तुम कहो मैं सुनूं, मैं कहूँ तुम सुनो, तो उससे नॉलेज मतलब निकलती है बाहर। लेकिन चलो खैर <laughs> आ जाओ।
अब हमने लिखा the scientific name of dash is Bos taurus. आप अच्छा करना क्या देखो ये तो बताया नहीं, <laughs> मैं बताता हूँ आपको करना क्या है कि ये जो एग्जाम्पल्स हैं, ये जो लिखे हुए हैं, ठीक है, इनमें अ काउ या द काउ यूज करना है। मतलब सिंपली करना ये है कि you have to use a cow या the cow, use a cow और द काउ, ठीक है, अ काउ या द काउ का यूज करना है। <coughs> बात समझ में आ रही है? करना क्या, द काउ का मतलब है क्लास, ठीक है, अ काउ का मतलब है मेंबर, ठीक है। अब अगर आपको मेंबर को रेफर करना है तो अ काउ लिखोगे, क्लास को रेफर करना है द काउ लिखोगे। समस्या फिर वही, भाई ये तो चलो हमने याद कर लिया कि भाई क्लास को रेफर करना है तो द काउ लिखेंगे, मेंबर को रेफर करना है तो अ काउ लिखेंगे, बट समस्या है कि हमें पता कैसे चलेगा रेफर किसे करना है। <laughs> ठीक है, सबसे बड़ी समस्या तो यही है ना कि हमें कैसे पता चलेगा कि हमें रेफर किसको करना है। तो मैं बता देता हूँ, मुश्किल नहीं है बिल्कुल भी। कॉन्टेक्स्ट, कॉन्टेक्स्ट, जब आप कोई सेंटेंस पढ़ते हो तो वो सेंटेंस सही है या गलत है, उसका मीनिंग क्या है, उसका मतलब क्या है, आप उसके कॉन्टेक्स्ट से ड्राइव करते हो। जैसे सेंटेंस के दो बेसिक पार्ट होते हैं, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट, ठीक है। तो subject is what we talk about, predicate is what is told about the subject. तो आप सब्जेक्ट के बारे में क्या बात कर रहे हो उससे पता लगाने की कोशिश करो कि आपका सब्जेक्ट क्या होगा। मैंने अगर कहा कि मोहन, अ, मोहन टीचेस, अ, वेल, तो आप इसका मतलब निकाल सकते हो कि मोहन टीचर होगा, कॉन्टेक्स्ट, ठीक है। या जैसे हमने कहा कि Mohan won the gold medal at Olympics, तो आप इसका मतलब मान सकते हो कि Mohan has at least participated once in Olympics, he is an Olympian, ठीक है, and he must have performed better than any other athlete. तो ये कॉन्टेक्स्ट से आप अपने आप मीनिंग डराइव कर लेते हो। मतलब पूरा सेंटेंस पढ़िए और समझने की कोशिश कीजिए कि जो बात की जा रही है वो मेंबर्स के लिए एप्लीकेबल है या मेंबर्स के लिए नहीं, केवल क्लास के लिए एप्लीकेबल है। मेंबर्स आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो गए, अगर मेंबर्स आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो गए तो द काउ, अगर मेंबर्स के बारे में बात की जा रही है तो फिर आपके पास ऑप्शन है, एन काउ लिखो या द काउ लिखो, वो तो बात एक ही है, वो तो हम पढ़ ही चुके हैं कि सेकेंडरी मीनिंग को प्राइमरी मीनिंग रिप्लेस कर सकता है, ठीक है। अब मैं समझाता हूँ, देखिए जैसे हमने लिखा the scientist, the scientific name of dash is Bos taurus, ये काउ का साइंटिफिक नेम होता है अगर तुम लोग जानते हो, ठीक है। तो ये बॉस टॉरस जो नेम है ये मेंबर को असाइन होता है या पूरी क्लास कैटेगरी को असाइन होता है? मतलब जो बच्चे जूलॉजी वगैरह पढ़े होंगे वो ये बात जल्दी समझ जाएंगे, बाकी को थोड़ा सा दिमाग यूज करना पड़ेगा, ठीक है। कि ये जो टैक्सोनॉमी होती है, टैक्सोनॉमी में क्या होता है कि जैसे डोमेन है, किंगडम है, फाइला है, ठीक है, जेनस है, स्पीसीज है, फैमिली है, ये सब टैक्सोनॉमिकल कैटेगराइजेशन होते हैं लिविंग एनिमल्स के, प्लांट्स के, और मतलब प्लांट्स और एनिमल्स के, ठीक है। लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं बेसिकली उनके, मतलब थोड़ी सी आपको जरूरत, देखो भाषा सीखनी है, लैंग्वेज सीखनी है तो आपको थोड़ी बहुत जानकारी अपने आसपास के परिवेश की होनी चाहिए। उस नहीं होगी तो समझ नहीं पाओगे, फिर English याद करनी पड़ेगी। याद कर लो अपना, चाहे वो सही हो चाहे गलत हो, तुम याद करे बैठे रहो अपने चुपचाप, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि थोड़ा सा ना टैक्सोनॉमी की अगर आपको जानकारी है, आप में से जो बच्चे जूलॉजी वगैरह पढ़े हैं थोड़ा बहुत भी, ठीक है, तो वो जान जाएंगे जल्दी से बात कि जो बॉस टॉरस है ये साइंटिफिक नेम है, और ये जो साइंटिफिक नेम है ये मेंबर्स को अलग अलग असाइन नहीं किया जाता है, ये पूरी क्लास को असाइन किया जाता है। तो अब ये जब सेंटेंस आप पढ़ोगे तो आप जान जाओगे कि you have to refer to the class, आपको तो क्लास को रेफर करना है, क्लास को रेफर करना है तो the cow. अब यहाँ पे एन काउ लिखो गलत, काउज लिखो गलत। अगर यहाँ पे हम लिख दें the scientific name of cows is Bos taurus, तो ये गलत है, because the name is assigned to the class not to members, ठीक है। फिर हम लिखें that has four separate chambers in its stomach, कि चार अलग अलग चैम्बर्स होते हैं पेट में। जैसे तुम लोगों ने पढ़ा होगा गाय के बारे में कि ये जो रूमिनेंट्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, इनका क्या होता है कि इनके स्टमक में फोर चैम्बर्स होते हैं। ये पहले जैसे जब चरते हैं, चारा खाते हैं, ठीक है, तो ये पहले उसको पेट में इकट्ठा कर लेते हैं, ठीक है। बाद में जब ये कभी फुर्सत में बैठते हैं कहीं पर, तो फिर उसको जुगाली करके बाहर निकालते हैं, रिगरगेट करते हैं, और रिगरगेट करने के बाद में फिर उसको च्यू करते हैं और फिर अपना फाइनली डाइजेशन डाइजेस्टिव सिस्टम में ले जाते हैं। इस प्रोसेस को कहते हैं कडिंग, कडिंग द च्यू, पढ़ा होगा तुम लोगों ने, ठीक है। तो ये जो हमने लिखा four separate chambers in stomach, ये बात किसके लिए एप्लीकेबल है? ये बात तो हर एक मेंबर के लिए, कोई भी गाय होगी, चाहे ये हो चाहे वो हो चाहे वो हो, सबके लिए है, ठीक है। तो अगर हम ये बात देखें तो ये बात जनरल मेंबर्स, पर्टिकुलर नहीं, ध्यान देना, not particular member, ऐसा नहीं कोई पर्टिकुलर मेंबर है, कोई पर्टिकुलर गाय है उसी के पेट में चार चैम्बर्स हैं, ठीक है, जनरल, जनरल मेंबर्स। अब अगर ये जनरल मेंबर प्लूरल होता तो हम लिखते काउज, लेकिन चूंकि वर्ब सिंगुलर लिखी है तो हम प्लूरल नाउन लिख नहीं सकते, तो हम लिखेंगे a cow. A cow has four separate chambers in its stomach. लेकिन अब बात करते हैं दूसरी कि ये जो बात जनरल मेंबर के लिए एप्लीकेबल है वो तो पूरी क्लास के लिए भी एप्लीकेबल हो जाएगी, क्योंकि अगर भाई मान लो हर एक गाय के पेट में चार चैम्बर्स होते हैं अलग अलग, तो इसका मतलब ये पूरी क्लास जो है उसके लिए भी बात एप्लीकेबल हो जाएगी, ठीक है, जनरल में। तो आप इस सेकेंडरी मीनिंग को प्राइमरी मीनिंग से रिप्लेस कर सकते हो और इसकी जगह आप लिख सकते हो the cow.
तो इसमें आप दोनों में से कुछ भी लिखो। The cow has four separate chambers in its stomach, correct. A cow has four separate chambers in its stomach, correct. But तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा, यहाँ पे जो हमने द काउ लिखा है ना, ये सेकेंडरी मीनिंग को रिप्रेजेंट करने के लिए यूज हुआ, ये प्राइमरी मीनिंग में अपना ओरिजिनल मीनिंग में नहीं है, ये सेकेंडरी मीनिंग का रिप्रेजेंटेटिव हो गया। क्यों? क्योंकि जो सेकेंडरी मीनिंग था वो जनरल था, वो जनरल हर एक इंडिविजुअल के लिए एप्लीकेबल था, तो जब जो हर एक इंडिविजुअल के लिए एप्लीकेबल है वो पूरी क्लास के लिए भी एक तरीके से एप्लीकेबल है। ये हो गया। नेक्स्ट में आ जाओ, डैश हमने लिखा dash is a wide spread group of mammals found almost everywhere in the world. ठीक, अब हमें फिर वही अ काउ या द काउ हमें लिखना है, हमें समझना है कि हम अ काउ लिखें या द काउ लिखें। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखना कि जो वर्ब है ये लिंकिंग वर्ब है, और लिंकिंग वर्ब का तो हम कॉम्प्लीमेंट लिखते हैं, कॉम्प्लीमेंट और सब्जेक्ट सेम होते हैं। तो यहाँ पे हमने लिखा group of mammals, group of mammals. अब पहली बात तो ऐसे समझ लो कि ग्रुप जो होता है वो मेंबर तो ग्रुप होता नहीं है, ये तो सबको ही पता है कि भाई ग्रुप तो क्लास होती है, मेंबर तो होता नहीं है। तो ये ग्रुप ऑफ मैमल्स जो लिखा हमने, इसी से पता चल गया कि, एक मिनट, केवल इस ग्रुप से ही पता चल जाएगा, ठीक है। तो हमें ग्रुप से ही पता चल गया कि we have to refer to the class, कि हमें क्लास को रेफर करना है, मेंबर को नहीं रेफर करना है। बात ही खत्म हो गई, उसके बाद तो कुछ बचा ही नहीं, ठीक है। अब जब ये पता ही चल गया क्लास को रेफर करना तो लिख दो द काउ। अब यहाँ पे आप लिखो अ काउ, यहाँ पे लिखो a cow is a wide spread group of mammals, या लिखो cows are wide a wide a group of wide spread mammals, गलत हो जाएगा। तो ये हमें समझना है कि जो प्राइमरी मीनिंग है उसको सेकेंडरी मीनिंग रिप्लेस नहीं कर सकता है, अगर हमारे जो मेंबर्स हैं वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो जाएं तो। लेकिन जो सेकेंडरी मीनिंग है उसको प्राइमरी मीनिंग रिप्लेस कर सकता है। तो फर्स्ट जो सेंटेंस है, the scientific name of the cow is Bos taurus, इसमें आप द काउ ही लिख पाओगे, ठीक है, बिल्कुल यहाँ पे हमें क्लास को रेफर करना है, मेंबर्स को नहीं। बात मेंबर्स की नहीं हो रही, members are out of context now, ठीक है। ये हमने लिखा cow has four separate chambers in its stomach, तो ये तो मेंबर्स का कैरेक्टरिस्टिक है और ये जनरल मेंबर्स का कैरेक्टरिस्टिक है, तो पूरी क्लास के थ्रू भी इसे रेफर किया जा सकता है। तो चाहे a cow has four separate chambers in its stomach लिख दो, चाहे द काउ लिख दो, सही है। फिर हमने लिखा the cow is a wide spread group of mammals, तो हमें पता है ग्रुप का मतलब तो क्लास होती है, ग्रुप का मतलब तो टोटल होता है, तो मतलब बात यहाँ पे मेंबर्स की नहीं हो रही, members are out of context, members are out out of context, then you use the cow, the cow is a wide spread group of mammals found in almost everywhere. चलिए सम मोर एग्जांपल्स। नेक्स्ट देखिए, हमने लिखा dash is the first species to be domesticated. इसमें भी वही करना है, कुछ अलग काम नहीं करना है, इसमें भी हमें वही करना है, यूज अ काउ और द काउ, अ काउ या द काउ का यूज करना है। डिफरेंस समझ में आ रहा है? अ काउ का मतलब क्या हुआ? मेंबर, जनरल, ठीक है। द काउ का मतलब क्या हुआ? क्लास।
ठीक, एक मैं एक और एग्जांपल देखो तो मैं समझाता हूँ। ये जो मैं बता रहा था ना कि सेकेंडरी प्राइमरी कौन कैसे रिप्रेजेंट कर सकता है, कौन कैसे नहीं कर सकता, इसको समझाने के लिए मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। यहाँ देखिए, मैंने लिखा the family is invited to the event, ठीक है। दूसरा, the family is the basic social unit. ये दो एग्जांपल्स लिखे, दोनों में द फैमिली सब्जेक्ट है, बट यहाँ पे एक चीज समझना, ये जो फैमिली है ये क्या होती है? ये होती है a class of members, members की क्लास होती है, ठीक है। तो <coughs> यहां पर अगर हम देखें तो फैमिली जो है ये प्राइमरी है, ठीक है, और मेंबर सेकेंडरी है। मेंबर क्या है? सेकेंडरी है। ऐसे ही हो गया ना, प्राइमरी और सेकेंडरी। अब अगर हम मेंबर्स की बात करें जनरल, तो उसको प्राइमरी नाउन जो फैमिली है वो रिप्रेजेंट कर सकता है। लेकिन अगर हम केवल फैमिली की बात करें, क्लास की बात करें, तो फिर जो मेंबर है जो कि सेकेंडरी मीनिंग का नाउन है वो उसको रिप्लेस नहीं कर सकता। यहाँ पे बात समझनी आसान है, फैमिली मेंबर में आप इजीली समझ जाओगे क्योंकि family and member are two different words. But cow के साथ में क्या होता है कि काउ क्लास को भी रिप्रेजेंट कर सकता है, फैमिली को भी, मतलब मेंबर को भी रिप्रेजेंट कर सकता है, तो हम कंफ्यूज हो जाते हैं। टाइगर के साथ में भी यही होता है, लायन के साथ में भी होता है, डॉग के साथ में भी यही होता है, हॉर्स के साथ में भी होता है, सबके साथ यही होता है, ठीक है। तो दिमाग लगाओगे समझ जाओगे। अब देखो जैसे यहाँ पे समझना, ये हमने लिखा the family is invited to the event, और यहाँ पे हमने लिखा the family is the basic social unit. तो अगर आप यहाँ पे देखोगे जो फैमिली वर्ड यूज हुआ है ना, ये तो अपना प्राइमरी मीनिंग जो होता है, जो क्लास को रेफर करता है, उसमें यूज हो रहा है, बट ये रिप्रेजेंट कर रहा है सेकेंडरी मीनिंग को। यहाँ पर द फैमिली जो है वो सेकेंडरी मीनिंग को रिप्रेजेंट कर रहा है। कैसे, कैसे समझ में आ गया होगा तुम्हें, नहीं समझ आएगा मैं बता देता हूँ। जैसे हमने लिखा था family is invited to the event, तो family is a class, nobody invited, we invite people, we invite the members. So actually the members were invited. The family is invited to the event का मतलब है कि the members of the family are invited, but the members are in general, ठीक है। तो जनरल मेंबर्स हैं तो हमने उसको क्या किया, जब आप जनरल की बात कर रहे हो तो मेंबर्स की, तो जो जनरल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ मेंबर्स होता है वो फिर general characteristic of the group भी हो जाता है।
तो आप ग्रुप को सेकेंडरी मीनिंग को रिप्लेस करने के लिए यूज कर सकते हो। तो अगर हम the family is invited to the event लिख रहे हैं तो यहाँ पे द फैमिली का मतलब एक्चुअली है the members of the family. तो ये सेकेंडरी नाउन को रिप्रेजेंट करने के लिए लिखा गया प्राइमरी नाउन है। लेकिन यहाँ पे द फैमिली जो है ना, ये सेकेंडरी मीनिंग को रिप्रेजेंट करने के लिए लिखा गया, ये प्राइमरी मीनिंग है और प्राइमरी मीनिंग में ही यूज हो रहा है द फैमिली वर्ड। यहाँ पे the family is the basic social unit. तो यहाँ पे यूनिट जो सोसाइटी की होती है, जो बेसिक यूनिट ऑफ सोसाइटी होती है, वो मेंबर नहीं होती, वो फैमिली ही होती है। तो यहाँ पर family itself, the family is referring to the family itself, यहाँ the family is referring to the members of the family. तो यहाँ पर फैमिली ने क्या किया, सेकेंडरी मीनिंग अज्यूम कर लिया, यहाँ पे फैमिली प्राइमरी मीनिंग में ही है। इजी है लैंग्वेज, समझनी और समझानी पड़ती है, पढ़ने से वीडियो देखने से आती नहीं है, मतलब समझनी पड़ती है, कोशिश करनी पड़ती है समझने की, और समझाने की भी कोशिश करनी पड़ती है, समझानी पड़ती है। अब इन तीन एग्जाम्पल्स पे आ जाओ। यहाँ पे हमने लिखा a dash is the first species to be domesticated. अब हम थोड़ी देर पहले पढ़ चुके थे, क्या पढ़ चुके थे कि स्पीसीज है, ग्रुप है, ये सब क्लास को रेफर करते हैं। तो अगर हमने यहाँ पे स्पीसीज लिख दिया तो इसका मतलब हमें यहाँ पर क्लास ऑफ एनिमल्स को रेफर करना है, मेंबर्स ऑफ द क्लास को नहीं, द काउ, ठीक है, द काउ केवल, और कुछ नहीं। इसमें आ जाते हैं the life span of dash is about fifteen to twelve to fifteen years. अब जैसे गाय होती है, ठीक है, गाय का जीवन जैसे ह्यूमंस का होता है सौ साल मानते हैं, हालाँकि सत्तर अस्सी कुछ ऐसे होता होगा, ठीक है। लेकिन काउ जैसे होती है, गाय जो होती है उसका लाइफ स्पैन जो होता है बारह से पंद्रह साल होता है, ठीक है, कुछ पंद्रह साल से एक दो साल ज़्यादा भी जी लेंगी, वो अलग मसला है। तो हमने लिखा the life span of dash is about twelve to fifteen years. तो क्लास का तो लाइफ स्पैन होता नहीं है, क्लास तो ऐसा थोड़ी कि दस साल के बाद में काउ क्लास खत्म हो जाएगी, गाय बचेंगी नहीं दुनिया में, पूरी क्लास एकदम से जैसे वो थैनोस ने चुटकी बजाई थी और आधी दुनिया साफ हो गई थी, ऐसे गाय पूरी क्लास खत्म हो जाएगी, नहीं, ये life span of the class नहीं है, life span of the member है, बट जनरल, जनरल पर्टिकुलर नहीं, ऐसा नहीं कोई पर्टिकुलर गाय है वही बारह से पंद्रह साल जीती हैं, मतलब कोई भी गाय, कोई भी काउ, ठीक है। तो ये जनरल मेंबर की बात हो रही है, ठीक है। तो जब ये पता चल गया जनरल मेंबर की बात हो रही है तो आप लिखो आ काउ। अब फिर जब हमने कहा कि जो बात all members in general applicable होती है वो ग्रुप के लिए भी एप्लीकेबल होती है, तो ग्रुप वहां पे सेकेंडरी मीनिंग में यूज किया जा सकता है, तो द काउ भी लिख सकते हो, ये भी सही, ये भी सही। The life span of a cow is about twelve to fifteen years, the life span of the cow is about twelve to fifteen years. But ये ध्यान रखना पड़ेगा यहाँ पे द काउ प्राइमरी मीनिंग में नहीं है, ये सेकेंडरी मीनिंग को रिप्रेजेंट करने के लिए लिख दिया गया। अब ये सेकेंडरी मीनिंग अज्यूम कर चुका है जैसे यहाँ पे था, ठीक है। चलो अब इस पे आ जाते हैं। Dash is the second largest type of livestock in the world by numbers. अब हमने कहा dash is the second largest type of livestocks.
ठीक है, तो the second largest type of livestock जो हमने लिखा है, ये टाइप लिखा है, ध्यान से देखो, type of livestock. Livestock का मतलब जो मवेशी होते हैं, जैसे गाय है, भैंस है, मतलब ये जो भी होते हैं, ठीक है, जानवर। तो अब जब यहाँ पे livestock types of animals को रेफर कर रहा है और उसमें से आप एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ एनिमल की बात कर रहे हो, काउ की, ठीक है, तो ये तो फिर आपको क्लास को रेफर करना पड़ेगा। तो टाइप से आप इजीली गेस कर सकते हो कि ये बात तो क्लास की हो रही है, तो अगर आपको क्लास को रेफर करना है तो द काउ, ठीक है। A cow is the second largest type of livestock लिखोगे ना तो तुरंत गलत हो जाएगा, because it is not applicable to the member, members got out of context, now it is referring to the class. हम क्लास को पूरी रेफर कर रहे हैं, ठीक है, कि जो गाय है वो second largest type of livestock in the world है बाय नंबर्स, संख्या के हिसाब से, ठीक है। पहला क्या है वो खैर मुझे पता नहीं, ठीक। तो बात यहाँ पर यह है कि जब हम यूज करते हैं किसी कॉमन नाउन को क्लास को रेफर करने के लिए, तो केवल उसके साथ में द आर्टिकल यूज कीजिए सिंगुलर नंबर के साथ में, प्लूरल आप वहां पे यूज भी नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन जब हम उसको यूज करते हैं मेंबर्स को रेफर करने के लिए कॉमन नाउन को उसके सेकेंडरी मीनिंग में, तो अगर वो मेंबर्स जनरल हैं तो वहां पर हम उनके साथ में ए एन आर्टिकल यूज कर सकते हैं सिंगुलर नंबर के साथ में, या प्लूरल नंबर बिना आर्टिकल के यूज कर सकते हैं। और अगर हम उन मेंबर्स से रिलेटेड कोई ऐसे कैरेक्टरिस्टिक की बात करें जो जनरल कैरेक्टरिस्टिक है सारे मेंबर्स का, ठीक है, तो फिर आप वहां पर प्राइमरी नाउन को, जो कि द काउ होता है काउ के केस में, द एप्पल होता है एप्पल के केस में, उसको सेकेंडरी मीनिंग के उसमें यूज कर सकते हो उसकी जगह पर, मतलब वो सेकेंडरी मीनिंग अज्यूम कर लेता है। बट ये वाइसे वर्सा काम नहीं करता है, क्योंकि जब आपको केवल ग्रुप को या क्लास को ही रेफर करना होता है तो फिर आपको द काउ ही लिखना पड़ता है, ठीक है, द एप्पल ही लिखना पड़ता है। So that was the concept, मुझे लगता है आप लोगों को समझ में आया होगा। ये आपके लिए होमवर्क है, मतलब ये, ये मैं समझाऊंगा नहीं, आंसर क्या है, मतलब करना क्या है वो तुम समझ गए होगे। यूज अ काउ और द काउ, अ काउ या द काउ का यूज करना है ब्लैंक्स में, ठीक है। द काउ का मतलब है क्लास, अ काउ का मतलब है मेंबर ऑफ द क्लास, ठीक है, आ, यूज कीजिए। और ये आपका होमवर्क है, मतलब होमवर्क तो खैर क्या है, लेकिन बस ये मैं, तुम भी थोड़ा सा अपना दिमाग यूज करो तो इसके लिए छोड़ रहा हूँ कि अपना दिमाग भी तो यूज करके देखो बातें समझ में आई या नहीं आई, ठीक है। Comment your answers, comment your answers, ठीक है। कहाँ कमेंट करना है वो तुम्हें पता है, अपने आंसर्स को कमेंट कर देना है, ठीक है। So that was the concept. बाकी आप English कंपटीशन के लिए पढ़ाते हो तो भी हमारे ऑनलाइन ऑफलाइन प्रोग्राम्स होते हैं। ऑफलाइन भी अब दिल्ली में स्टार्ट हो रहा है, नेक्स्ट वीक से हम भी अपनी क्लासेस स्टार्ट कर देंगे, रिज्यूम कर देंगे एक्चुअली। और अगर आप एडवांस कोर्सेज मतलब एडवांस मॉड्यूल्स में इंटरेस्टेड हो English के, then we have programs as well, तो भी हमारे पास प्रोग्राम्स होते हैं एडवांस्ड जो लर्नर्स होते हैं उनके लिए भी, ठीक है। फिलहाल में ये जो हमने डिस्कशन किया है पूरा, इस डिस्कशन का जो पीडीएफ है वो आप हमारे Telegram Channel से एक्सेस कर सकते हो। Telegram Channel पे ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। ज़्यादातर हमारे बच्चे जो होते हैं उन्होंने Telegram Channel को ज्वाइन कर रखा है, जिन्होंने नहीं कर रखा मैं उन्हें बता देता हूँ, Telegram Channel जो है उसकी आईडी है एसेक English, आप इससे ज्वाइन कर सकते हो Telegram Channel को, ठीक है। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चैनल का लिंक भी, आप डायरेक्ट वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। ये नीचे अभी आप लोगों को नहीं दिख रहे होंगे लेकिन बाद में दिख जाएंगे पीडीएफ में। ये हमारे इंक्वायरी नंबर्स हैं ऑफिस के, आप इनके थ्रू हमें कॉल करके कांटेक्ट भी कर सकते हो। ये जो कॉन्सेप्ट आपको समझाया मैंने, कितना समझ में आया, कैसा लगा, कैसा नहीं लगा, अच्छा है, बढ़िया है, ठीक है, इससे रिलेटेड कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूज़न है, अगर वो हमसे पूछना बताना चाहते हो तो मेरा अपना जो WhatsApp नंबर है वो ये है double nine triple one nine one nine five nine, ठीक है। You can, मतलब ये जो पीडीएफ में नीचे लिखे हुए हैं ये हमारे ऑफिस के इंक्वायरी नंबर्स हैं, ठीक है। और ये WhatsApp नंबर मैं यूज़ करता हूँ, इस नंबर का WhatsApp मैं यूज़ करता हूँ। प्लीज़ don't call, call ना करें, ठीक है, क्योंकि मैं केवल WhatsApp यूज़ करता हूँ, WhatsApp कॉल्स मुझे इरिटेट करती हैं, ठीक। तो कॉल बिल्कुल भूल से भी ना करें, I will block the number, ठीक है। आप WhatsApp मैसेज के थ्रू मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं double nine triple one nine one nine five nine इस नंबर पे। हम्म, तो ये कैसा लगा पूरा कॉन्सेप्ट, कैसा, मतलब मुझे पता है अच्छा था, लेकिन फिर भी तुम लोगों को कैसा लगा ये ज़रूर बताना, कमेंट करके अपने आंसर्स कमेंट करना। देखिए दो चीज़ें, एक तो इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर जरूर कमेंट करने, क्योंकि अगर आप यहाँ तक आए हो तो इसका मतलब आपने पूरा वीडियो देखा है, ठीक है। तो अगर ये इतनी मेहनत की है तो अब इस मेहनत को अधूरा मत छोड़ना, जब तक आंसर नहीं बताओगे तब तक ये मेहनत अधूरी है। तो जो भी सही गलत तुम्हें लगे वो कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना, इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर ए बी सी के, कि ए में ही आएगा, बी में ही आएगा, सी में ही आएगा, एक तो ये कमेंट करना है जरूर। दूसरा, कैसा लगा ये कॉन्सेप्ट, कैसे लगे ये क्वेश्चंस, ठीक है। और इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कोई पर्टिकुलर कंफ्यूजन अभी भी तुम्हारी बची रह जाती है, कोई पर्टिकुलर क्वेश्चन से रिलेटेड, कॉन्सेप्ट से रिलेटेड, ठीक है, और वो अगर तुम हमारे साथ शेयर करना चाहते हो, मुझ मेरे साथ अगर स्पेशली शेयर करना चाहते हो, तो ये मेरा WhatsApp नंबर है, I use this number, ठीक है। इस नंबर का WhatsApp मैं यूज़ करता हूँ, कॉल मत करना, मैं फिर से बता देता हूँ, केवल WhatsApp मैसेज ड्रॉप कर देना double nine triple one nine one nine five nine, ठीक। बाकी thank you, मिलते हैं फिर आपको जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तब तक keep enjoying learning English. Thank you dear learners.